पुछ लोग ऐसे होते हैं, जो बेवत मौत को भी बतल रहते हैं इतना खुण देखके लगता है, इसे बड़ी बेहरेमी समा रहा है सर्थ, ये खुण उसका नहीं हमारे लोगो के येजे नावपिचर ते कोई एक होता है तुझे देखकर मुझे अईसा ही लगा हमारे लोगो के याइ लाइ याइ इसको लेकिया हग दोगे तो रामायन शुरू होगी चीजों वे तो महादा गाता फैसला तुमें करना है रामायन की महादा कैसे है यश और संजय के रिष्टे के जीफ 3 के सेट्स पर प्रोडक्शन कैसे रख रही है आक्टर्स का खयाल सेट्स पर सॉंग्स कैसे होंगे के जीफ 3 में संजय दत और यश दोनों ही के जीफ में इंपोर्टन रोलने भाते नजर आएंगे लेकिन इन में कोई दोर आहे नहीं है कि दोनों अपनी अपनी जगह बड़े स्टार्स हैं वहां औरों के जैसे संजय और यश भी अपने कैरेक्टर्स को बिल्ड करने में लगे हुए हैं चाहे वो लुक्स हो या बॉडी लेकिन आपस में दोनों बहुत बातचीत करते पाए जाते हैं प्रमोशन्स तो दोनों साथ कर ही रहे हैं इसके अलावा दोनों हासी मजाग करते भी पाए जाते हैं संजय दक अपने एक्स्पीरिएंस से यश को एक्स्प्रेशन्स और आटिट्यूड बिल्ड करने में हेल्प कर देते हैं वहीं सेट्स के अलावा यश्पी संजे को डायलोंग टिलिवरी उनके लांगविज में किस तरह से करना है ये सिखा देते हैं भले ही हीरो और विलेन में ओन स्क्रीन नहीं बनती मगर सेट्स और प्रोमोशन्स के समय दोनों ही एक दूसरे को सहारा देते हैं और किक 3 के लिए भी कहा है कि इसमें किक एस सीन्स होंगे केजी एफ के सेट पर काफी खयाल रखा जाता है अक्टर्स का उन्हें ज्यादा तकलीफ ना हो इसके चलते उनकी काफी मांगे पूरी की जाती हैं मूवी के लिए सिर्फ पैसे ही थोड़ी चाहिए होते हैं संजे, यश, रवीन और श्रिनदी सभी को अपने ओन वानटी वैंस दिये गए हैं इसके अलावा परसनलाइट स्टाइलिस भी रखे गए हैं जो उनके लुक को मूवी के कैरेक्टर के साथ अलाइन कर चुके हैं जहां बहुत सीन्स आक्टर्स ने खुद ही किये हैं वही कुछ बॉडी डबल्स और स्टन्ट मैन भी सेट पर अवेलिबल रहते हैं सारे स्टन्स सूपरविजन में किये जाते हैं जिसमें काफी वायर्स और सिस्टम्स यूज होए हैं अगर फायर रिलेटेड सीन्स नहीं भी हैं तो भी बैकप्स रखे जाते हैं जनरल पबलिक जादा इंटरफेर ना करे इसलिए सेक्योरिटी भी स्ट्रॉंग रखी है इसके अलावा प्रोमोशन के टाइम उनका रहना, ट्रावल और सब प्रोडक्शन्स ही संभालते हैं केजिफ 3 में भी प्रोडक्शन ने सारे स्टार्स की डेट्स और अवेबिलिटी के अकॉर्डिंग अरेंजमेंस किये हैं और आक्टर्स की सेफटी का पूरा ध्यान रखा है कमाल की बात ये है कि इतने बड़े स्टार्स होते हुए भी ये सेट पर मिल जुलकर काम करते दिखे हैं केजिफ चाप्टर 3 में भी सौंग्स स्ट्रॉंग और पावफल होंगे और इसी के साथ एक्जॉटिक लोकेशन्स भी ली जा सकती हैं मुवी में म्यूजिक रभी बशरूर की ही होगी एक रोमैंटिक सौंग भी शूट होने की बाते आ रही है जिसका सिंगर कौन होगा ये अभी तक आउट नहीं हुआ है आहे रॉक की और अधीरा की असली कहानी कोलार गोल्ड फिल्ड में कितनी साल पहले हुई थी खुदाई हलो फ्रिंद्स वेल्खेम बाक्ठेव फीव दे यूरूप चानल पॉलिग्रास स्टूडियो मैं बढ़ा सनाज आपके लिए लिए लिग राई हूँ केजिव शाप्टटू से जोड़ी कही सारी जिहां दर्शको काई सारी इंट्रॉस्टिंग बात ही तो इस विद्यों को है तक जरूर से जरूर देखेगा दर्शको करनत सूपरस्टा यश की मूवी का सीक्वल यानी केजिव चाप्टटू लगतार चर्चा में है डायरेक्टर प्रशान पील की केजिव टू का च्रेलर 27 मार्च को रिलीस होगा वहीं केजिव टू सिनमा हरूमी 14 एप्रल 2022 को रिलीस के लिए तयार है केजिव चाप्टटू से पहले असली कोलार गोल्फिल्ट की कहानी से आपको रूबरू करवाते हैं जिसे सोने उगलनी वाले खदान भी कहा जाता है रौकी यानि यश्की केजिव की खान के देहास से लेकर ऐसे दस पाक से रूबरू करवाते हैं जिनके बारे में शायदी शायदी आप परज़त होंगे आपने भले ही केजिव चाप्टर वन देखी हो लेकिन असली केजिव की इन बादों से अंजरान होंगे क्या है केजिव का मतलब सबसे पहले तो केजिव का मतलब जान लीजे देशकों इसका मतलब है कोलार गोल्फिल्ट केजिफ करनातक राजर के कुलार डिस्ट्रिक्ट में आने वाला एक खनन जेतर है ब्रिटिश दौर में सोने के उत्पादन के लिए इस जगह को खोब जाना चाता था कुलार दुनिया की दूसरी सबसे गहरी ख़दान है और यहां से 111 सालों तक सोने की खुदाई की गई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक कुल 900 तन से ज्यादा सोना निकाला गया था ब्रिटिश इसे मिनी इंग्लांड कहा करती थी जपान के बाद केजिफ एशिया का दूसरा नगर है जहां बिजली शुरू हुई थी नरेंद्र मोधी की सरकार इस ख़दान को फिल से खोलने की दयारी में है कहा जाता है कि आज भी कोलार में काफी मात्रा में सोना है केजिफ में भारत कोल्ड माइन्स लिमिटेद में हजारों लोग काम किया करती थी साल 2001 में इस सरकारी कंपनी ने खोदाई बंद कर दी थी इसका कारण था कि सोना कम और खोदाई का खर्चा ज्यादा होने लगा था केजिफ से 111 किलो मीटर दूर शिवन समुदर में एशिया का पहला हाइड्रो एलेक्रिक पावर स्टेशन स्थापित किया गया था गुब चोल वन्शो टीपो सुल्तान से लेकर अंग्रेजों समेत कई सालों तक कोलार के सोने को खोब लूटा गया 1903 में ब्रिटिश सरकार ने केजिफ और आसपास के गाउं में पानी की आपूर्टी के लिए बैत मंगला में एक ठील बनवाई यह क्रीती रमजील धीरे धीरे पिकनिक स्पॉट बन गए तो दर्शे को सची बात और जानकारी जानकर आपको कैसा लगा आप अपनी ओपीनियन हमारी कॉमेंट बॉक्स में जरूर शेय करें और वडियो को लाइक शेय कहना ना भूले क्या केजिएफ 3 को मार्वल युनिवर्स जैसे फ्रेंचाइजी बनाने की तैयारी में जुड़े हैं मेकर क्या इस बार नहीं विलन की होगी एंट्री क्या है केजिएफ की असली कहानी जहां से निकाला गया नाइन हंड्रेट टेन कूल्ट केजिएफ के पहले पार्ट से ही दर्शकों को इसके सीक्वल का बेसबरी से इंतजार था और हाल ही में इसका सीक्वल केजिएफ चाप्टर 2 रिलीस हुआ ये फिल्म रिकॉर्ड बना रही है अब तक करीब 200 करोड रुपे कमा चुकी है और केजिएफ का पूरा नाम है कुलार गोल्ड फील्ड सूपरस्टार यश की ये फिल्म करनाटक के कॉलार में मौझूद सोने की खदानों पर अधारित है ये एक ऐसी खदान है जहां कभी लोग इन्हें हाथ से खोडते थे और सोना निकाल लेते थे 121 साल के इतिहास में इस खदानों से करीब 900 टन सोना निकाला जा चुका है और जिस सोने की खदान को फिल्म में दिखाया गया है वो करनाटक के कॉलार जिले के मुख्यलातल से 30 किलोमेटर दूर रोबर्टसन पेट नाम की तहसिल में है दक्षन अफरिका की पॉनेड गोल्ड माइल्स के बाद कॉलार गोल्ड फील्स की गिंती दुनिया की दूसरी सबसे गहरी खदान में ही की जाती है इस खान के बारे में ही कही कहानिया प्रचले थी और इन्हें सुनकर ब्रिटिश सरकार के लेफटनेंट जॉन वारिंटेन यहां पहुंचे और केजियेफ की सच्चाई जानने के लिए जॉन ने गाउवालों को एक चनौती दी उन्होंने कहा जो भी शक्स खदान से सोना निकाल कर दिखाएगा उसे इनाम दिया जाएगा इनाम पाने के चाहत में गाउंवाले बैल काड़ी में खेदान की मिट्टी भर कर जॉन के पास पहुंचे और जॉन ने मिट्टी को जांचा तो वाकई में उसमें सोने की अंश मिले और उस दोर में जॉन ने खदान से 56 किलो सोना निकल वाया था और इसके बाद 1804 से 1860 के बीच सोना निकालने की काफी कोशिश हुई लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा इसी दुरान कई लोगों की मौत होने के कारण खदान में खुदाई बंद करा दी गई और 1871 में इस खदान पर रिसर्च शुरू की दरसल रटार्ड ब्रिटिश सेनिक माइकल फिट जगेरॉल्ड लेवेली ने 1804 में एशियाटिक जर्नल में प्रकाशित एक रिपोर्ट प सफर किया और उन जगाहों को चिनहित किया जहां सोना मिल सकता है नतीजा वो सोने के भंदार वाली जगहों को खोजने में सफल रहें पहली सवलता के बाद जौन ने 1873 में मैसुर के महराज से खनन करने के लिए लाइसन्स जारी करने की अनुमाति मांगी महराजा ने 2nd February 1875 को लाइसन्स जारी किया और जौन ने इसके लिए निवेशक ढूंडे और खनन का काम ब्रिटिश कंपनी जौन टेलर एंड संस को सौपा इस तरह के जिएफ से सोना निकलने का काम शुरू हो गया और मेडिया रिपोर्ट के मताबिक उस दौर में भारत में जितना भी सोना लिकलता था उसका 95 परसेंट इसी केजिएफ से आता था इस तरह भारत सोना पैदा करने के मामले में चड़े पाइदान पर पहुंच गया था 1930 में कोलार गोल्ड फील्ड में सोने का भंडार घटने लगा भारत के अज़ाद होने तक इस पर अंग्रेजी का एक ही नियंतरन रहा असादी के बाद 1956 में ये खेदान केंदर के नियंतरन में चली गई और वर्तमान में ये खेदान खंडर में तब्दील हो गई सोना निकालने के लिए जो सुरंगे खोदी गई थी वो अपना पानी भरा है विशेक यानुका कहना है कि KGF में अभी सोना तो है लेकिन जो ख़दान के वरतमान हालात है उसमें साफ है कि यहां जितना भी सोना है उसके ज्यादा लगतार वो उसे निकालने में आ जाएगी वहीं दूसरी और कुछ दिन पहले एक इंटर्व्यू में आक्टर यश ने KGF चाप्टर 3 को लेकर बात की थी और बताया था कि इसमें पिछले दो पार्ट से भी जादा इंटेंस और हाई आक्शन देखने को मिलेगा वहीं अब मेकर्स की तैयारी है कि वो KGF को मार्वल उनिवर्स के तौर पर आगे बढ़ाने की और इसमें अन्या बड़ी फिल्मों के आक्टर्ज भी जुड़ेंगे विजे की रंगदूर ने बताया कि वो एक KGF को Marvel Universe के तोर पर develop करेंगे और इसके लिए अलग-अलग फिल्मों के दिल्चस्प किरदारों को लाया जाएगा विजे की रंगदूर का कहा है कि मेकर्स की प्लानिंग डॉक्टर स्ट्रेंज या फिर स्पाइडर मैन होमकमिंग जैसा यूनिवर्स बनाने की है और जब विजे की रंगदूर से पूछा गया कि उनकी प्लानिंग KGF को Marvel Universe जैसा बनाने की है तो फिर नौट से इसमें कौन से एक्टर शामिल हो सकते हैं यह रितिक रॉषन ने बताया कि कईज आगे लाने वाले मार्टर्स के इंट्रेउस कराएंगे अब देखना यह है कि KGF क्या्ष्ट स्ट विस्ट और नयकर, देखने को मिलने वाले हैं पैंस KGF 2 में दिखाएगे पोस्ट क्रडिट सीन के बाद से ही तीसरे पार्ट का बेसबरी से इंपजार कर रहे हैं वहीं खबर है कि KGF चाप्टर 3 में विलन के रोल के लिए बाहुबली पेम राना दगुबाती को अप्रोच किया गया है और राना दगुबाती बाहुबली में भलाल देव के किरदार में दिखे थे हालांकि अभी कुछ कंफर्म नहीं किया गया है और KGF चाप्टर 2 में विलन अधीरा की मौत होच चुकी है और ऐसे में एक नए विलन की खोच जारी है तो फिर आपके इसके उपर क्या विचार हैं हमें ये कॉमेंट सेक्षिन पर जरूर बताएं और हां दोस्तों जाते जाते इस वीडियो को लाइक और हमारे चानल बॉली ग्राइट स्टूडियोस को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा कि होगी वापस से एंट्री कैसे चालेंज उसके सामना करना पड़ेगा रॉकी भाई को नमस्कार दर्शको मैं हूँ आपकी साथ करनी का लिंग बाल और आप देख रहे हैं पॉली कैश्रूडियोस इन्ही सारे सवालों को जब आप जानने के लिए बने रहे हमारे चैनल के जैसा कि आप लोग को पता है कि जब KGF 2 के एंट के सीन में KGF 3 के आने की खबरों को पकल गया था तब ही से फैंस में अलग ही उतसुकता है फिल्म के आगे की कहानी जानने के जैसे कि आप सभी ने देखा कि KGF 2 में रॉकी मर जाता है लेकिन कोई भी फिल्म जरेक्टर ऐ जो सीन में बस इतना ही दिखाया गया था कि रॉकी पानी में पूच जा इससे के इसापित ही होता कि वो मर गया और ये तो सिनिमा है साभ यहां को और कब जिन्दा हो जाए तेहना मुश्किन है अगर आगे की कहानी की बात करें तो इसमें यह दिखाया जाएगा कि तीन साल के इंचर्वल में रॉकी ने कई देस विदेशों में लगबग 14 कंट्रीज में क्रांट किया साथ ही केजी ओफ काफी डेवलब हो चुगा है एक और बात ऐसी है जो कि प्रूफ करता है कि रॉकी जिन्दा है तो हैलिकॉप्टर वाला सीन चेप्टर वान में दिखाया है जि इसी के साथ फिल्में इसकी वापसी का भी सिंग दिखाया जाए साथ ही आपको यह भी तेखने को मिलेगा कि रॉकी का रॉकी का रॉमिकर सेन के साथ गीर को रखना है जिसके वज़े से रॉकी न अपना बिसनसमैन वारा दिमाग लगा कर जूटी मौत की कहानी बना कर आपको बता दें कि इस बर शीनिदी शेटी के इजिया फ्री में नजर नहीं आए निगी उनका करेक्टर था अब वो खता मुझा तो आपको आही संताजर लगा ही सकते हैं कि फिल्म इस बर बॉक्स ऑफिस पर एक शांदार पारी किया तो चलिए इस चटपटी अपडेट क के साथ आज को वीडियो एही करते हैं उमीद करते हैं आपको वार वीडियो पशचाथ आया होगा और वीडियो को पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्स्क्राइब करना नहीं हूं लोग में था सब्सक्राइब ऐसे क्या सीक सकते हैं प्रशानतनी, की अपकवी फिल्म KGF चाप्टर 3 के साथ तो दोस्तों अन्ति तक जिड़े रहे विर्स्ता प्रशान्त ने डिरेक्टर फिल्म KGF चाप्टर 2 को सिनेमा घरों में हिंदी तमिल टेलगू कंदर और मल्यारम भाशा में 14 अपरल को रिलीज कर चुकी है जो अब KGF 3 के साथ चर्चों में बनी हुई है पहले पार्ट की तरह इस फिल्म को भी बाल्टी भर भर कर लोगों का प्यार मिल रहा है और 4000 से जादा स्क्रीम पाकर पहले ही दिन फिल्म ने सिर्फ हिंदी में 250 करोड से जादा की कमाय कर ली है फिल्म में मार धाड कूट कूट कर भरा हुआ है गाने को भी कुछ एक जगे सुनने को मिल रहा है और फिल्म में शोर भी बरपूर है जिससे आपके कान के बर्दे भी पटने की पूरी-पूरी गुंजाईश है वैसे पिक्चर पूरी साफ सुदरी है मतलब कि कोई इंटीम जिहां मतलब पूरी फैमिली मिलकर ये फिल्म अराम से देख दी सकती है। लेकिन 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 फिल्म में कई जगे मन रंजन के नाम पर कुछ सीन्स और करेक्टर्स ऐसे थे जिने देखकर निराशा होती है। जिन पर डिरेक्टर को KGF 3 को हिट बनाने के लिए मन लगा कर काम करने की जरूरत है। जैसे कि KGF 1 में कई सारे डॉन थे। गरुडा, कमल, एंड्रियूस, विराठ, जॉन, रजिंदर दिसाई, शेटी, सूर्य वर्दन, गुरुपंदियन। मतलुकि हर सीन में हर एक नया विलेट। पूरे धाय गंटे में यही जगे जगे चाय भी हुए थी। पहले पार्ट में तो इनका रॉब रुत्वा समझ आ रहा था। फीलिंग आ रही थी कि भाई ये खतरनाग लोग है। रॉकी इनसे कैसे निप्टेगा। लेकिन जब दूसरे पार्ट में विलन की यही तोली दोबारा देखने को मिली तो उनका वो रॉब फी कानतर आया। शेटी और अंड्रियूस फिर भी कुछ हद तक अपने लुक से गिते फिरते विलन की दिखा रहे थे। लेकिन बाद में भी उन्हें मूँ की ही खानी पड़ी। चाप्टर टू में मेकर्स दो नए विलन लेकर भी आए। एक अधीरा और दूसरा इनायत ख़ले। जिन्हें शुरू में देखकर लगा कि ये दोनों फिल्म में आग लगा देंगे। गदर काट देंगे। लेकिन कुछ नहीं हुआ, सब सतली पम निकले। कुछ तो आपस पे ही लड़ कटके मर गए और कुछ तो रॉकी नहीं खतम कर दिया। बात तो तब बनती जब इनके लड़ाई आमने सामदी होती। फिल्म को मानू कांट चाट करके बस रिलेस कर दिया था। तो अगर प्रशांद नहीं के जिए तरी को मार्वल युनिवर्स बनाना चाहते हैं तो उन्हें उसी की तरह अपने विलन को इतना मजबूत करना का बेशक हीरो कितना ही स्ट्रॉंग क्यों न हो। और अगर हम संजे दत की अगनीपत वाले के बारे में बात करें तो रितिक के सामने संजे डट के खड़े थी। तो बेशक साउथ की फिल्म हिट हो रही है लेकिन उन्हें बॉलिवुड से विलन से कुछ सीखने की सुरुर कि बता दें KGF 3 की शूटिंग October 2022 से की जाने वाली है तो फिर आप इस सूपर फ्रंच्वाइजी के लिए कितने ज़्यादा एक्साइड है Makers ने Announce की KGF की Confirmed Release Date आखिर क्यों किया गया KGF के Release Date को Change हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है Polygrad Studios में ये तो सभी को बता है कि South Actors ने किस तरह से हिंदी सिनेमा के फैंस को अपना दिवाना बना दिया है आज के टाइम पर लोग टॉलिवुड के एक्टर्स और फिल्मों के इसकदर दिवाने हैं कि टॉलिवुड की फिल्मों का क्रेज अब तो पूरे वर्ल्ड वाइड लेविल पर हो गया है और शायद इसलिए South Actives आजकल सुर्खियों में बने रहते हैं आप सोच रहे होंगे कि हम ये बातें आपको क्यों बता रहे हैं आप तो आल्रेडी ये सब जानते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्यों हम कर रहे हैं आज South फिल्मों के क्रेज के बारे में बात दरसल आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे फिल्म की जिसने पूरे वर्ल्ड में अपना जादु चलाए है हम बात करने हैं KGF 2 जब फिल्म के गजी एफ रिलीस हुई थी तो फिल्म के मैसिव सक्सेस को देखे के बात ही KGF 3 के लिए सवाल करने लगे हैं कि आखिर कब रिलीस होगी फिल्म के जिए थी पर मेकर्स ने फिल्म को लेकर कोई भी ऑफिशिल अनाउंस्मेंट नहीं की थी पर आज हम आपको बताने वाले हैं एक गुड़ जिससे सुनके आपके एकसाइटमेंट और भी जादा बढ़ जाएगी फाइनली आगी है फिल्म KGF 3 की रिलीस देट गाइस मेकर्स ने ओफिशिली ये अनाउंस कर दिया है कि KGF 3 को 2024 में रिलीस किया जाएगा खेर ये तो थी फिल्म और फिल्म की शूट, रिलीस स्टोरी और कास्ट से जोड़ी कुछ बात हैं पर आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि आपको कैसी लगी फिल्म से जोड़ी हमारी ये अमेजिंग इंफरमेशन और आप कितने एक्साइटिड है KGF 3 के लिए तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल बॉलीग्राद स्टूडियो तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल बॉल दिवाने हैं कि डॉलीवुट की फिल्मों का क्रेज अब तो पूरे वर्ड वाइड लेवल पर हो गया है और शायद इसलिए साउध आक्टर साजकल सुर्ख्यों में बने रहने का भी एक मौका नहीं गवाते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि यह बाते तो आप आरड़ी ज है जी हाँ दोस्तों हम बात करें के जिफ डू की जब फिर मासिफ रूप रिलीज हुई थी तो मेकर्स ने फिर मेय बात दूसरे हैं नकिए कि अज़ेब को भी रिलीज कि जिसके बात फुर्म साफिस पर जम कर कमाई कि और ना सिसव बकस आफिस पर बलकि लोगों के को बताने वाले हैं एक गुड न्यूस जिसे सुनकर आपके एकसाइटमेंट और भी जादा बढ़ जाएगी जी हाँ दोस्तों फाइनली आ गई है के जिए फ्री के रिलीज डेट गाइज मेकर्स ने ओफीशली एनाउंस कर दिया है कि के जिए फ्री को 2024 में रिलीज किया ये बॉलिकराथ स्टूडियोज को तो नहीं मिली श्री निद्धी को रस्पेक्ट क्या है श्री निद्धी को लेकर यश का पीनियन क्या यश नहीं करते हैं अपनी हिरोईन की खद्रों सबसे ज्यादा कमाई करने वाले फिल्मों के लिश में के जिए फ्री बनने में काफी वक्त लग सकता है क्योंकि इस बार कहानी में नए ट्विस्ट अंट लाकर नए इंटर कनेक्शन देखने को मिल सकते हैं पर चैप्टर 3 हो, 4 हो, 5 हो राकी भाई का वाइलन्स लेवल तो बढ़ता ही जाएगा सच है कि फिल्म की सक्सेस में यश का बड़ा हाथ है आखिर ये तारीफ करते हुए श्री निद्धी के बारे में कहा कि वो डेडिकेटर अक्टरस है ज्यादा फिल्मे करने के बजाए दो फिल्मों के लिए उन्होंने अपने करियर के 6 से 5 साल दिये जो कि कोई और नहीं कर सकता था और साथ ही उन्हें लख्किस्ट अक्टरस भी कहा ये त इसके दोरान टीम के साथ पहुँचने के बाद श्री निद्धी काफी अकेले दिखाई देती हैं एक इवेंच के दोरान भी कुछ ऐसा ही हुआ दर रसल स्टेज पर श्री निद्धी यश्ट टारेक्टर प्रशांद नील बैठे थे पर कुछ लोग आकर सिर्फ यश्ट को काफी रिस्पेक्ट दे रहे थे और श्री निद्धी से बात भी नहीं कर रहे थे मतलब एक साथ काम करो और तबी अजनबियों वाला बिहेवियर मतलब इतना काम करने के बावजूद भी लोग इग्नोर करें रिस्पेक्ट ना दे ये तो ना इनसाफी हुई ना इसलिए श श्री निद्धी होगी की नहीं ये तो पता नहीं पर पिछले दो फिल्मों में उनकी और यश की केमिस्ट्री जबर्दस रही अगर प्रशांत नील के दमाग में कोई और कहानी चल रही हो तो किसका नंबर लगेगा पता नहीं का ओवर ओल बजेट केजिए सीरीज की सक्सेस के बाद से ही अपकमिंग फिल्म केजिए फ्री को लेकर आडियंस के बीच और सोचिल मीडिया पर काफी चर्चा चल रही है इस फिल्म को लेकर अल्रेडी काफी रूमर्स और अंक्लियर फाक्ट्स भी स्प्रेड किये जा चु क्या है कि वो केजिए फ्री में नए क्यारक्टर जाने के साथ मार्वल नऄगल स्टाइल उन्वर्स इंक्रीजर करेंगे। इस स्टाइल की मोवी थीम आज कल काफी ट्रेंड में बीच ल रही है। Marvel Universe के popular होने का reason है काफी popular और hit characters का एक साथ screen पर दिखाई देना Marvel Universe किसी भी movie को अपनी present से double entertaining बना देता है क्योंकि हर character में एक special trait present होता है जब different characters के entertaining factors और qualities mix up होती है तो audience को screen पर काफी exciting और fun experience मिलता है producer Vijay Kiragandur Hollywood movie Spider-Man से काफी inspire होते हुए नजर आते हैं एक interview में Vijay ने confess किया कि वो KGF3 में वैसा कुछ present करना चाहते हैं जैसे Hollywood films Spider-Man और Doctor Strange में present किया गया था Vijay का ऐसा भी मानना है कि film में Marvel Universe create करना film की success का additional point बन सकता है sources की मानने तो KGF3 हो सकती है आने वाली साउथ की high budget film Homebell Productions House और producer Vijay Kiragandur KGF Chapter 3 को 1000 करोर रुपीज के benefit पर produce करने का plan कर रहे है sources की मानने तो KGF के Part 3 को 2024 November या December में release किया जा सकता है अब देखना ये है कि KGF3 की Marvel Universe theme audience का दिल जीत पाती है या नहीं तो इसी चटपटी अपडेट के साथ आज का ये वीडियो यहीं होता है और हम उमीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो एंटर्टेनिंग लगा होगा KGF3 के लीड अक्टर यशुर्फ रौकी का character trait कैसे सदी के महनायक अमिता बच्चन से इंस्पायर था जैसे कि आप सबको पता है कि KGF and KGF2 में रौकी भाई की amazing look and avatar ने कैसे हम सबको उनका दिवाना बना दिया और authentic scenes के लिए जब इन्हे 70s के कपड़े पहनाए गए तो इस character से जरूर आपको 70s और 80s के angry young man अमिता बच्चन की यादा आ गई होगी दरसल फिल्म में प्रशांत नील 70s और 80s का scene create करना चाहते थे इसलिए उन्होंने बच्चन साहाब के retro looks को replicate करने की सोची इसलिए फिल्म में Rocky भाई के बाल लंबे रखवाए गए और उन्हें bell bottom पहनाया गया सिर्फ looks तक ही रही बलकि KGF अपनी story theme को लेकर 70s हिंदी cinema से major inspiration लेती है ऐसा कहा जा रहा है कि KGF 2 की storyline 70s की एक film से बहुत ही ज्यादा similar है At the same time KGF 2 ने भे उस movie से inspiration ली And उस film को modified तरीके के साथ दर्शकों तक present की Well ये तो था कि कैसे KGF 2 के film makers ने KGF 2 की storyline के उपर कैसे research की And कैसे उन्हें इस film को करने के लिए inspiration मिली साथ ही साथ film के director प्रशांत नील ने तो proof कर दिया कि वो एक अच्छी कहानी को बड़े परदे पर दिखाना बहुत अच्छे से जानते है और ये भी बता दिया कि वो अपनी filmों को बड़े level पर भी बनाना जानते है इसी के साथ आपको बता दे कि guys KGF 2 film की अच्छी feedback के बाद फिल्म का दूसरा part release किया जाएगा most probably ये 2023 में कर दिया जाएगा और बात करें यश की तो वो फिल्म में अपने character के role को करने के लिए इतने excited है कि आप सोज भी नहीं सकते ये फिल्म 1000 crores gross collection कर चुका है फिल्म की star cast की बात करें तो KGF chapter 2 में यश, संजदत, रवीना टंडन, श्री निद्धी शटी जैसे कई किरदर नजर आएंगे and KGF 3 की तयारी शुरू कर दी गई है सुनने में आया है कि ये फिल्म साल 2024 में जैनवरे के महिने में रिलीस की जाएगी दिर लील लिया प्ले Instagram हैंडल पर एक पिक शेर करते बताये कि KGF 3 मूवी का pre-production work शुरू कर दिया गया है इस फिल्म में यूज करने वाले costumes की तयारी चल रही है वहीं दूसरी और फिल्म की location भी set को finalize करने के बारे में सोचा जा रहा है दोस्तो इसी के साथ मुझे यानि की आपकी host और दोस्त को दे दीजे इजाज़त और आपकी इस movie यानि की KGF 3 को लेकर क्या suggestions या feedback है ये हमें जरूर बताए आपको ये बता दे की KGF 3 फिल्म silver screens पा जल रिलीज हो सकती है अब क्या ये फिल्म KGF chapter 2 के बाद फैंस का दिल जीत पाती है तो guys ये तो अब वक्त ही बताएगा उमीद करते हैं कि फिल्म को देखने के लिए आप सभी बहुत excited होंगे साथ ही साथ इन facts के बारे में जानकर काफी हैरान भी रह जाएंगे दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना डोंट फगेट टू लाइक, शेर अन सब्सक्राइब टू आर यूटूब चैनल टू ओवर्टेक करेगी बाहु बली को किस तरह केजिफ चैप्टे टू सत्रा सो करोड के मार्क को क्रॉस कर सकती है केजिफ टू ने हाल ही में कौन से रेकॉर्ड्स ब्रेक किये हैं इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां आज हम बात करेंगे डारेक्टर प्रशान दील की हाल ही में रिसेंट रिलीस फिल्म कीजिफ चाप्टे टू के बारे में कीजिफ चाप्टे टू ने अपने अगले चाप्टर की घोशना तो की ही थी मगर साथ ही साथ वो लगातार एक के बाद एक रिकॉर्ड्स को तोड़ते हुए आगे बढ़ती जा रही है कीजिफ चाप्टे टू बिना रुके रिकॉर्ड्स तो तोड़ ही रही है मगर साथ ही साथ फैंस के लिए चाप्टर टू को लेकर जो उमीदे हैं वो बहुत लगातार बढ़ती जा रही है जहां पुछपा और ट्रिपल आजरसी नियू साउथ इंडियन मुविज ने पूरे इंडिया भर में अपना नाम बनाया वहीं केजेफ चाप्टर टू एक एस्टाप्लेश्ट फ्रेंच्छाइजी थी और उस अपनी लेगसी को आगे कैरी फॉरवर्ड करना था जिसे केजेफ टू ने बहुत भी निभाया और साथ ही साथ केजेफ चाप्टर वन का रेकॉर्ड तोड़ ही दिया लेकिन बाहुवली टू का इतना लंबे टाइम से चलते आ रहे 552 करोड के वीकेंड कलेक्शन रेकॉर्ड को भी ब्रेक कर दिया जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि केजेफ चाप्टर टू की स्पीडी कलेक्शन के ऊपर ब्रेक लग सकती है जब डॉक्टर स्रेंच 2 रिलीज की जाएगी और बिल्कुल वैसा ही हुआ केजेफ चाप्टर टू की कलेक्शन काफी हद तक स्लोडाउन हो चुकी है लेकिन रुकी नहीं है ये बात कनफर्म है केजेफ चाप्टर टू के लिए जो रेकॉर्ड सबसे नस्दीक नज़रा रहा था वो था ट्रिपल आर का जिसका कलेक्शन था 1100 करोर से भी ज्यादा और हाल ही में केजेफ चाप्टर टू ने इस रेकॉर्ड को भी प्रेक कर दिया वो भी ट्रिपल आर मूवी के लगवग आधे टाइम में जो की लिटरली बहुत ही ज्यादा बड़ी बात है अब हाइस्ट इंजिन ग्रॉसिंग मूवी की लिस्ट में केजेफ चाप्टर टू सिर्फ और सिर्फ तो मूवी से पीछे है दंगल और बाहुवली टू दा कंट्लूजर और फिलाल ये मूवी अभी भी थियाटर में रन की जा रही है और जब आप इस मूवी को देख रहे होंगे तब तक केजेफ चाप्टर टू के रिलीस को वन मन्त पूरा हो चुका होगा बस अब वेड़े केजेफ चाप्टर टू के OTT रिलीस का और केजेफ मेकर्स ने इस मूवी के OTT राइज के लिए 400 करोड तक की दील फाइनल की है दस अगर थियाटर रन को कम्प्लीट करने के पहले अगर केजेफ चाप्टर टू 1300 करोड के मार्क को टच करती है तो केजेफ चाप्टर टू का ओफिशल टोटल मार्क हो जाएगा 1700 करोड का और फिर वो काफी आसानी से बाहुबली टू और दंगल को भी OTT कर सकती है मगर ये तो वक्त ही बताएगा तब तक आप हमें बताएगे कि आपके एकॉर्डिंग क्या केजेफ चाप्टर टू बाहुबली टू को ओवर्टेक कर पाएगे या फिर नहीं अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा रही बात हमारी तो हम आपको बताएगे कि कौन से फाक्टर्स के फेवर में हैं और वो इस रेकॉर्ड को तोड़ सकती है क्या है फैन दिक्षा की केजेफ 3 की इन्वेस्टिगेशन कब हो सकती है फिल्म रिलीज कैसा है केजेफ 3 का फैन मेड ट्रीलर केजेफ सीरीज की सक्सेस के बात से ही अपकमिन फिल्म केजेफ 3 को लेकर आउडियंस के बीच अलग ही चर्चा चल रही है इस फिल्म के रिलीज को लेकर फैन्स कफी एकसाइटेड है और सोशल मीडिया पर अपनी एकसाइटमेंट दिखाने से पीछे नहीं हट रही है एकसाइटमेंट लेवल इदना बढ़ चुका है कि लेटेस अपडेट्स चाने के लिए फैन्स ने इस फिल्म को लेकर सल्फ रिसोर्च करना भी शिरू कर दिया है चलिए देखते हैं कि यश और KGF सीरीज की फैन यूटूबर दिख्षा ने क्या इंट्रोस्टिंग इंवेस्टिगेशन की है यूटूबर दिख्षा फिल्मे इंडियन नाम से अपना एक यूटूब चैनल चलाती है हाल ही में दिख्षा ने KGF 3 को लेकर एक इंट्रोस्टिंग स्टोरी शेर की है दिख्षा की रिसोर्च के कॉर्डिंग KGF सीरीज की सक्सस के बाद ये बात तो पक्की है कि KGF 3 बॉक्स और उस पर जरूरी ठोगी इंट्रेस्टिंग बात तो ये है कि दिक्षा की रिसर्च के कॉर्डिंग KGF3 और सालार का आपस में एक कनेक्शन जुड़ा हुआ है और ओडियन्स के बीच असली एक्साइटमेंट ये सीक्रेट कनेक्शन जानने के लिए ही है मेकर्स की तरफ से भी इस फिल्म के रिलीस को लेकर काफि हिंट्स मिल रही है पर अभे तक मीडिया में इस फिल्म की मेंगिग और रिलीस को लेकर कोई official statement नहीं आई है सोसेग की माने तो इस फिल्म को लेकर shooting related work स्टार्ट किया जा चुका है और फिल्म के रेलिज साल 2023 में एक्सपेक्ट की जा रही है फैंस का ऐसा कहना है कि KGF Chapter 2 में काफी questions के answers नहीं मिल पाए थे जिसके चलते फैंस के बीच काफी suspense बना हुआ है डारेक्टर का Chapter 2 में इतना suspense बनाये रखने का साफ रिजन है कि KGF Chapter 3 को बड़े पड़े पर ले कराना है अपकमिंग KGF 3 इतनी trending करनी है कि फैंस ने अपना excitement level KGF 3 का imaginary trailer बना कर भी शो किया हाला कि इस trailer में actual movie से related कुछ भी नहीं था फिर भी trailer में कुछ expected action scenes include किये गए और audience के बीच craze और बढ़ाने के लिए यश की imaginary entry भी दिखाई गई trailer के कुछ action scenes को KGF 3 की storyline से काफी हद तक relate करने की कोशिश भी की गई इस trailer के release होते ही fans ने जम कर likes और comments किये और इस creative trailer को काफी appreciate भी किया गया तो इसी चटपटी अपडेट के साथ आज का ये वीडियो यहीं होता है और हम उमीद करते हैं कि हम आपको entertain कर पाए होंगे वीडियो पसंदाने पर like, share और subscribe करना ना भूले नमस्कार दोस्तो वल्कम टू बॉलिग्रा स्टुडियो अजर मैं आपकी दोस्त और होस्ट मंगी शा आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तो आपको बता दे कि KGF 3 के जो producer है उन्होंने एक recent interview के दोरान जो बाते हुई थी वो बड़ी ही खतरनाक थी उन्होंने end पर एक note में एक बात कहकर छोड़ी कि जैसे marvel cinematic universe है वैसे ही आपको KGF का cinematic universe देखने को मिलेगा भाई KGF का cinematic universe आप सोच के देखो ये चीज़ गाईज फिल्म के डारेक्टर ने इस बात को कहा कि पहले उनका main focus film सालार पर है जो कि अगले साल साल 2023 में रिलीज होगी उसके बाद वो KGF chapter 2 के अगले sequel की तरफ ध्यान देंगे साथ ही साथ प्रशांत नील की जिवके डारेक्टर ने एक हिंट भी दिया जिससे I am sure आप सब बहुत ही curious हो जाएंगे प्रशांत नील ने बताया कि हो सकता है कि वो फिल्म में प्रभास की entry करे अब इस बीच सवाल ये उठता है कि कहीं Rocky से उनका lead रोलना छीन लिया जाए और अगर ऐसा हुआ तो बस ये सोचना तो tough है कि Rocky इस बात को कैसे react करेंगे Anyways, he added कि उन्होंने KJ3 के release होने के बाद एक और फिल्म के बारे में भी सोचा है और उस movie के लिए कई actors को भी shortlist किया है उन्होंने ये तो नहीं कहा कि वो KJ3 का अगला sequel होगा बट ये कहा कि उस movie में उनकी planning ऐसी है जिसमें एक अलग तरह की दुनिया दिखाई जाएगी यानि कि काफी unique concept होने वाला है जो आज तक ना किसी ने सोचा और ना ही सोच पाएगा इससे तो साफ ही पता चलता है कि कर्णाडा industry किसी दूसरी industry से कम नहीं और वो दूसरी industry कौन सी है गाईज ये तो शायद आप समझ ही गए होंगे दोस्तों फिल्म के director ने कहा कि KGF 3 की कहानी वहीं से शुरू की जाएगी जहां पर KGF 2 की ending होई थी budget की बात करे तो makers ने फिल्म के लिए काफी high budget तयार किया है सुनने में आया है कि फिल्म में यूज करने वाले costumes बनने की तयारी चल रही है महीं दूसरी और फिल्म की location भी काफी हटके ही होगी बात करे फिल्म KGF 3 की casting की तो इसमें यश, संजदत, रवीना, टंडन, श्रीनिदी श्यत्य को cast करने की planning almost final है दोस्तो इसी के साथ मुझे यानि आपकी host और दोस्त को दे दीजी इजाज़त और आप कि इस movie यानि KGF 3 को लेकर क्या suggestions या feedback है ये हमें जरूर बताए आपको ये बाता दे कि KGF 3 silver screen पर जल्दी release हो सकती है अब क्या ये film KGF chapter 2 के बाद fans का दिल जीत पाती है तो guys ये तो अब वक्त ही बताएगा उमेद करते हैं कि इस film को देखने के लिए आप सबी बहुत excited होंगे साथ ही साथ इन facts के बारे में जानकर काफी हैरान भी रह जाएंगे दोस्तो आपको हमारी ये वीडिय कैसी लगी क्या है KGF 2 का mid credit scene chapter 1 और 2 में क्या major differences है स्पीड से box office के सभी records को तोड़ते हुए जा रही है अब हम अच्छे से समझ सकते हैं कि movie release हुए अभी सिर्फ लगबग 10 ही दिन हुए है और काफी audience ऐसी भी होगी जिन्होंने अभी तक इस movie को नहीं देखा है तो guys tension not हम इस video में totally spoiler free discussions करेंगे और अगर movie से related कुछ बात करेंगे भी तो भी आपको उसका idea नहीं मिलेगा या फिर आपकी movie spoil नहीं होगी तो basically KGF 2 अपने prequel की कहानी को वहीं से शुरू करती है जहां खत्म की थी और उसके बाद इस movie में बहुत ही जादा ups and downs है एक के बाद एक super scenes और twist साते हैं कि आप चाहा कर भी कोई चीज ना तो skip कर सकेंगे और ना ही miss एक चीज जो सभी जानते हैं या फिर एक spoiler कह लीजिए कि KGF chapter 3 की confirmation कर दी है makers ने जैसा कि हमने आपको हमारी पिछली KGF 2 के बारे में discuss करते हुए एक वीडियो में बताया था कि movie complete देखने के बाद theater से उठिये गमत क्योंकि movie में एक शांदार mid credit scene भी है तो guys वो mid credit scene यही था कि हमें KGF chapter 3 की confirmation मिलती है जो कि इस movie के excitement को बिलकुल अलग ही level पे ले जाती है chapter 3 में Rocky एक बार फिर से rise करेंगे और अपने साथ हुए पिछले incidents को analyze करते हुए उसी हिसाब से हमें Rocky और भी ज्यादा dangerous और brutal देखने को मिलेंगे chapter 1 and 2 में जो सबसे बड़ा फर्क यही था कि जहां chapter 1 में हमें Rocky most powerful being और swagster दिखाए गया तो वहीं chapter 2 में हमें Rocky के दुश्मन भी उसके टक्कर के दिखाए गए थे so अब chapter 3 में most probably हमें फिर से हमारे first part वाला Rocky भाई वापिस मिल सकता है जो कि ना तो आसानी से हारता है और ना ही वो अपने सामने वाले को हार मानने देता है अपनी मर्जी के according अपने दुश्मन को बराबर पनिश करता है आपके according part 3 में हमें Rocky और भी साद़ बूटल मिलेगा या फिर एक revenge लेने के लिए super smart mind यूज करता दिखाया जाएगा अपने विचार हमें comment section में जरूर बताएं बनाई जाएगी केजिएफ chapter 3 कौन से तीन possibilities हो सकते हैं movie में हलो friends welcome back to your favorite youtube channel polygraph studios मैं पढ़ना सिन्हा अच्छा आपके लिए लिखर आए हूँ केजिएफ chapter 3 से जुरी कई सारी जिहां दोस्तों कई सारी interesting बाते तो इस video को end तक सरूर से जरूर देखेगा केजिएफ chapter 2 जिस जिस ने देख ली उसे एक मज़ेदार dialogue तो यादी होगा he is the biggest criminal, he is the biggest businessman और उसमें नया पार जोड़ो this is the biggest question बोले तो के जिएफ chapter 3 कब आएगा आएगा भी नहीं आएगा ये सवाल national और international हर level पर fans को पागल कर जहा है पूरा किस्सा शुरू हुआ chapter 2 के post credit scene में जब audience पेचारी happy and sad ending के beat balance ठून रही थी तभी last ball पर makers ने जो चक्का मारा मतलब out of the stadium मतलब तीसरा emotion जोड़ दिया excitement with the announcement of chapter 3 वो भी किसी के हाथो रमिका सेन रोकी की सबसे बरी दुश्पन माडम का attitude काफी serious and dangerous है तो chapter 3 की news को मजाख में नहीं ले सकते हैं अब मुद्दे की बात ये है कि chapter 3 बनेगा कैसे रोकी का जहाज तो डूप गया और सारा सोना भी समुंदर के बेट में छला गया perfect end है बहुत ज्यादा नहीं सिर्फ और सिर्फ तीन possibilities है पहली तो ये कि रोकी भाया कानून की नजर में लीगल तरीके से मर गए finish the end लेकिन पीठे बीचे secret deal है विद रमिका सेन ताकि सरकार की इज़त बच जाए और हिस्ट्री में यही news रहे कि क्रिमिनल पे गवर्मेंट भारी रहे जबकि आक्शुल रोकी जिन्दा है बस रमिका सेन से दूर रहके मस्त रूल करेगा वो भी international जमीन में खुस कर क्योंकि देखो रीना भली छली गई और रोकी की तो फाइनली रमिका सेन जीत गई और मॉंस्टर हार किया अब चाप्टर फ्री में हमें जो दिखाया जाएगा वो होगा रोकी का फ्लाश बैक बोले तो 1977 से लेकर 1981 वाला ताइम जिसको मुवी में फास्ट फॉरवर्ट मार दिया गया तो ये लास्ट रिब्यूट की तरह KGF 3 को फैंस के सामने प्रेसिंट किया जा सकता है पेस्ट किफ फो फैंस उसके बाद KGF की दुनिया में परमने ताला लग जाएगा लेकिन इसके ठीक उल्टा है पॉसिबिलिटी नमबर 3 जो साफ जाहर करती है कि KGF एक सिंगल मुवी नहीं है बलकि पूरा यूनिवर्स है मॉन्स्टर यूनिवर्स जिसमें रॉकी दो बर शुरुवात है अभी दो और बड़े मॉन्स्टर की एंट्री होनी बागी है मॉन्स्टर नमबर 2 सलार इनकी कहानी को इसली जोरा ज्रा सकता है KGF 3 से क्योंकि दोनों फिल्मों का थीम स्टेम तू सेम है अब रिशाद नील खुद एक इंटर्व्यू में सलार को एज़ अ कमांडर इंटर्डूस कर चुके है क्या पता ये आर्मी फोर्स होजर रौकी भाई का साथ देने आ रही हो अब आते हैं मॉन्स्टर नमबर 3 बगीरा ये क्रिमिनल नहीं क्रिमिनल की मौद बर्द कर एंटरी मारेंगे बगीरा की ठागलाइन को साफ पढ़िए भाई सहाब जंगल को साफ करने आ रही है बोले तो रौकी प्लस सलार प्लस बगीरा भी देखने को मिल सकता है अब देखते हैं इन देनों पॉसिबिलिटीज में से कौन सी पॉसिबिलिटी को मेकर्स रखते हैं KGF चाप्टर 3 के लिए KGF चाप्टर 2 की सक्सेस के बाद प्रशाद नीन ले बढ़ाई अपनी फीज के जल्द रिलीस करेंगे KGF चाप्टर 3 आखे ट्रिपलर के किस आक्टर के साथ फिल्म बनाएंगे हेलो फ्रेंज साम देखने बॉली ग्रास स्ट्यूडियोज में सोनी कज़ार दोसो करनड इंडस्टरी के जाने माने फिल्म डिरेक्टर प्रशाद नीन ले अब तक केवल 3 फिल्में डिरेक्टी है इन 3 फिल्मों में से 2 फिल्में तो KGF फ्रेंचाइस ही है 14 अपरेल के दिन ये फिल्म रिलीस हुई और इसने तहलका मचा दिया आप तक वर्डवाइड 1000 करोड की कमाई कर ली है वॉल्यूविट की कई फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है और करनड की पहली फिल्म बन चुकी है जिसने 1000 करोड की कमाई का आंकड़ा पार किया फिल्म ने हिंदी बॉक्स ऑफिस पर भी कई फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़े ऐसे में अब प्रशान नील ने KGF चैप्टर 2 की जबरदस सफलता के बाद अपनी फीज भी डबल कर दी है इस टाइंग प्रशान नील साउथ इंडस्टरी के बड़े स्टार्स के साथ काम करने के लिए तयार है साथ ही प्रशान नील पहले ही तेलगू के दो टॉप प्रड़क्शन हाउस के साथ काम करने के लिए राजी हो चुके हैं आपको उदादे प्रशाद नील इन दिनों बाउबली आक्टर प्रभास के साथ सलार की शूटिंग में बिजी हैं इस फिल्म का निर्मान होम ले फिल्म कर रही है जिसने केजी अफ का भी निर्मान किया है वहीं दोस्तों पहले प्रशाद नील की फीस हुआ कर दी थी 25 करोर और अब एक फिल्म को डिरेक्ट करने के लिए वो 50 करोर रुपे चार्च कर रहे हैं इसके लावा प्रशाद नील एंटी आर के साथ भी एक फिल्म बनाने जा रहे हैं यानि कि केजी अफ ने प्रशाद नील की किसमत को बदर लाला और अब लोगों को केजी अफ 3 का अंतजार है आपको बता दें जब केजी अफ चैप्टर 1 बन रही थी तो उस टाइम किसी ने ये अंदाजा नहीं लगाया था ये ती जादा सूपर हिट होगी यहां तक कि इसको एक हे फिर्म में निप्टाने की कोशिश की जा रही थी क्योंकि किसी को नहीं पताता कि पहला पार्ट इतना जादा सक्सेस्फुल होगा उसके बाद लोगों ने रिस्क लिया और केजी अफ चैप्टर 2 बनाई उस वक्त भी सब के मन में यही खयाल आ रहा था कि अगर चैप्टर 1 हिट नहीं हुई तो पूरी फिल्म पूरी स्क्रिप्ट वेस्ट हो जाएगी लेकिन जब केजी अफ चैप्टर 1 रिलीज हुई तो शारुख खान जो की बॉलिवुट के बादशा है उनका ताज भी इस फिम ने छीन दिया आप तयार हो जाएए केजी अफ चैप्टर 3 के लिए क्यूंकि केजी अफ चैप्टर 2 में बहुत सारे सवाल छूट चुके हैं जिसका जवाब आपको मिलेगा केजी अफ चैप्टर 3 में तो दोस्तों कितना अंतरार है इस फिम का नीचे कोमें सेक्शन में बताइए और इस दोस्तों अन तक जुड़े रहे हैं मेरे साथ प्रशांत नी लिदेशित केजी अफ चैप्टर 2 हिंदी ने अपने तीसरे सप्ता में प्रवेश कर लिया है और अभी भी बॉक्स ओफिस पर अच्छी कती का आनंद ले रही है इस फ्राइडे को दो बड़ी रिलीज के बाव इने तीसरे शुक्रवार को केजेफ चैप्टर 2 हिंदी ने अपने कुल में 4 करोड रुपे जोड़े जो अज़ोदेव गन अभीनीता रनवे 34 की शुरुआती दिन की संख्या से बहतर था जिसने पहले दिन 3 करोड रुपे कमाएं केजेफ चैप्टर 2 हिंदी भी कुछ स्क match लगांब के लिए में कुल 345 करोड रुपे की कमाई कर चुकी है और 400 करोड क्लब में प्रवेश करने के लिए एक लंबा रास्ताक डेकरा एं फिल्म का कलेक्शन अगामे पर इद की चुट्टी पर टोटल कलेक्ट करना है फिर एद की चुट्टी के दिन याठी का लेकिन दक्षणी उद्योग विर्ता को नहीं बूले यह नहीं कहाँ कि स्लाइस ओफ-लाइफ फिल्में यह रॉम-कॉम खराब है लेकिन हम उत्तर प्रदेश के अपने दरशकों को पूल गए हैं बिहार, जारखन, राजिस्तान जो हमारे दर्शकों का एक बड़ा बर्ग मानते हैं बनाते भी हैं मुझे उमीद है कि हिंदी फिल्म उद्योग में ये चलन वापस आएगा पहले हमारे पास अलग-अलग निर्माता और फाइनेंसर थे जिन्हें फिल्म स्टूडियो के निगिमी करंट से समप्त कर दिया है कॉर्परटाजेशन अच्छा है लेकिन इससे फिल्मों में हमारे स्वाद में कोई भादा नहीं आनी चाहिए आपके इसके उपर क्या व्यूज हैं ये आप हमें कॉमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताए और हाँ दोस्तों चाते जाते इस वीडियो को लाइक और हमारे चानल बॉलिग्राज स्टूडियोज को ज़रूर सब्सक्राइब किये जएगा मिलते हैं फिर एक नई वीडियो और नई कंटेंट के साथ तब तक खुश रहें और सेफ रहें बने रहें मेरे साथ कैसे सेलेक्ट हुआ वो आटिस्ट जिसमें डब करी केजेफ चाप्टर टू कब क्रॉस करें कि यह फिल्म हजार करोर केजेफ अब एक बहुत बड़ी फ्रैंचाइजी बन चुकी है रिसंटली कुछ सालों से केजेफ चाप्टर टू की बर्स बहुत ज्यादा बढ़ गई है केजेफ चाप्टर वन 2018 में रिलीज हुई जिसमें साथ की सूपरस्टार यश थे और उनके साथ एक्ट प्रेस्ट्री नीधी शेट्टी थी फियेटर में मुवी ने बहुत प्रेदत और अक्टर रवीना चंडन भी काम कर रही है तब मुवी की हाइप और बढ़ गई केजेफ मूवी करनर फिल्म इंडस्ट्री की है करनर फिल्म इंडस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी फिल्म ने इकना नाम किया हो केजेफ चाप्र टू आल्रेडी सक्सेस्फुल रही है चलियो और चीते जानते हैं अब इस फिल्म के बारे में केजेफ चाप्र टू के हिंदी वर्जन में फैंस को यश की आवाज और यश के डायलॉक्स बहुत पसंदाए थे बट आक्च्वल में वह वोईस यश की नहीं थी और वह आवाज मुंबई के स करके एक बड़ा डायलोग था जो फैंस को बहुत पसंद आया है सचिन गोले में रिवील किया है कि इस डायलोग के लिए उन्हें 15 से लेकर 20 पार टेक्स लेने परें इस डायलोग को पॉफेक्टली डेलिवर करने के लिए साथ ही में ये भी पता चला है कि सचिन गोले को ख के लिए ऐसी आवाद चाहिए थी जो ज्यादा पतली या ज्यादा है भी ना हो और ऐसा आटिस्ट हो जिसकी वॉइस में वो मुंबई के एसे तो सचिन गोले ने पहले भी यश्की फिल्म के लिए डब किया हुआ है और जब प्रेंच जी ने सचिन गोले की अवाद सुनी उन्होंने सचिन गोले को ही सिलेक्ट कर लिया के जिए अपर टू बहुत अच्छे रन पर है और मुवी 14 अपरिल को रिलीज हुई थी 26 अपरिल तक इस फिल्म ने 900 करोड कमा लिये थे वॉल्ड वाइल बॉक्स ओफिस कलेक्शन से और ऐसा एस्टिमेटिड है कि इस वी के एंड तक फिल्म 1000 करोड क्रॉस कर लेगी और उन अलाइट फिल्म चैसे दंगल, बाहु बली 2 और RRR के साथ लिस्ट में आईगी क्या KGF चैप्टर 2 ने फाइनली 1000 करोड क्लब में एंट्री आखिर अब बॉलिवुड की किन फिल्मों से हैं लोगों को ऐसी उम्मीद है हेलो फ्रेंड साब देखरें बॉलिग्रास स्टूडियोज मैं सोनीका जयाल दोस्तो KGF फैंस को जस घड़ी का इंतजार था आखिरकार वो आ गई है और फाइनली KGF चैप्टर 2 ने 1000 करोड क्लब में एंट्री मार ली है और रॉकी भाई ने सही ही कहा था तो भाई को सलाम करने का मौका आ चुका है अठारा दिनों में 1023 करोड की बंपर कमाई कर ली है फिल्म ने इसी के साथ जहां वर्ड वाइड 1000 करोडी क्लब में शामिल होने वाली ये चौथी इंडियन फिल्म बन गई है वहीं ये पहली करनड फिल्म होगी जिसने ये मुकाम हासिल किया रविवार को हिंडी से लेकर करनड तक केजियर चैप्टर टू की कमाई में 20-25% की बड़ोतरी हुई थी अठारवे दिन यानि कि रविवार को इसने वर्ड वाइड 27 करोड का कलेक्शन किया सिर्फ हिंदी वर्जन में इस फिल्म ने 360 करोड की कमाई कर ली हिंदी वर्जन से फिल्म ने रविवार को 9 करोड रुपे का बिजनस किया जबकि शनिवार को इसकी कमाई हिंदी में 7 करोड रुपे हुई और हाल ही में रुलीज हुई Hero 52 और Runway 34 तो दूर दूर तक नजर नहीं आ रही KGF Chapter 2 के सामने जहां पर KGF अपने 28 दिन भी अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है वहाँ अपनी ओपनिंग डे में भी Hero 52 और Runway 34 ये कमाल नहीं कर पाई और इसी के साथ Bollywood में लगातार खत्रा मंडरा रहा है क्योंकि कोई भी फिल्म इस मकाम को हासिल करने में कामियाब नहीं हो पा रही यहां तक कि Tiger Shop भी बड़े सुपस्टार है उनकी फिल्म भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई और वही आज़े दिवगन की Runway 34 से भी उमीदे थी वो भी कुछ खास नहीं कर पा रही ऐसे में अब उमीद है Bollywood के खान से यानि कि शारुखान और सल्मान खान शारुखान जहां पठान के साथ तहलका मचाने को तयार है वही Tiger की Tiger 3 आने वाली है वही दोस्तों पठान में Tiger नज़र आएंगे और Tiger में पठान यानि कि यह दोनों फ्रेंचाइज ही एक दूसरे से connected होने वाली है और यह अश्राज ने तयारी कर ली है कि भाई आप Bollywood में कुछ खास करने का वक्त आ गया है वरना तो Bollywood की लुटिया ही डूबने वाली है तो दोस्तों आपको इस बारे में क्या लगता है कि Bollywood की Tiger 3 और पठान कबाप आएगी 1000 करोड नीचे कमें सेक्शन में जरूर बताईएगा और इसी तरह के दूसरे अपडेइट्स के लिए दोस्तों इस फ्राइडे का दिन काफी अहम था फिल्मों के लिए ये विकेंड काफी डिसिजन भरा होने वाला है इद का मौका और विकेंड लंबा है ऐसे में जो फिल्म इस मौके को भुना ले जाएगी वो आगे भी काम्याब रहेगी वॉक्स ओफिस पर पहले से यश और संजेदत की फिल्म केज़ेफ 2 राज कर रही थी और इसे टेकर देनी के लिए 19 अप्रेल को अजेद देवगण की रनवे 34 और टाइगर श्रॉफ की हीरो पंती 2 भी रिलीज हुई देखने वाली बात की क्या कीज़ेफ 2 इन फिल्मों का सामना कर पाएगी लेकिन ये फिल्म बॉप्स ओफिस पर अभी बी डटी रही फिल्म ने इन दोनों बड़ी फिल्मों के बाद भी ठीक ठा कलेक्शन करना जारी रखा ये इसके फिल्म कीज़ेफ चैप्टर 2 ने 16 वे दिन 4 करोड 25 लाकी कमाई की अब इस फिल्म का ओवर ओल कलेक्शन हो गया है 353 करोड वाव जबकि इससे पहले थ्रस्टे को फिल्म ने 5.68 करोड का कलेक्शन किया वुद्वार को 6.25 करोड का देखना होगा कि फिल्म आगे के विकेंड में कैसा रिस्पॉंस करती है अजी देववन की फिल्म ने पहले दिन करीब करीब साड़े 3 करोड का कलेक्शन किया है लेकिन फिल्म को क्रिटिक्स से काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला था ऐसे में माना जारे कि आगे चल कर फिल्म से उमीदे की जाए कई क्रिटिक्स ने फिल्म को 4 रेटिंग दी तो वहीं टाइगर शॉफ की फिल्म ने पहले दिन 8 करोड से जादा का कलेक्शन किया ऐसे में केजफ चैप्टर 2 के पास हिंदी में एक और विकेंड मिल गया लेकिन इस पर काफी टककर होने वाला है आर पार की लड़ाई है या तो अब धीरे-धीरे केजफ चैप्टर 2 का क्रेज लोगों में खत्म होगा या तो runway 34 और hero panti 2 box office पर पिटी जाएंगी वेल देखा जाए tiger shop की film को hero panti 2 को तो film को बहुत ही मिला जुला response मिला वहीं अजे देवगन की film को बहुत ही positive response मिला है लोगों से अब देखना है कि box office पर क्या होता है तीन दिनों में ये दोनों ही film में कितना जलवा दिखा पाती है आपको क्या लगता है नीचे comment box में अपनी अपनी राय ज़रूर शेर करें थैंक्यू सो मच देखते रहें बॉलिग राडियो स्टूडियोज केजिएफ चाप्टर 3 हैस्टाग ट्रेंड होने लगा है फिल्म निर्देशक प्रशांत मील और यस्ट से लगतार पूछ रहे हैं कि वो कब केजिएफ 3 को लेकर आ रहे हैं बता दे केजिएफ चाप्टर 2 14 अपरिल को सिनमा घरों में रिलीज हुई इस फिल्म की का बिजनस कर लिया है अब इस फ्रेंचाइजी के तीसरे पार्ट का बेस अब्री से इंतिजार कर रही हैं आपको बता दे प्रशांत नील ने अपनी फिल्मों से ये तो प्रूफ कर दिया कि वो एक अच्छी कहानी को बड़े पर दिखाना बखू भी जानते हैं और साथी उन्होंने ये भी दिखा दिया कि वो अपनी फिल्मों को बरे लेवल पर भी बनाना जानते हैं अब जिस फ्रेंचाइजी के दो हिस्तों ने देश पर में ऐसा तहल का मचाया है उस फिल्म के तीसरे हिस्से से भी लोग यही उमीद कर रहे हैं और इसलिए फैंस भी उनसे उ प्रोश्ले डावा है कि इस के तीसरे हिस्से के लिए हमें कम इंताजर करना परे क्योंकि एक साल की तेरी से रिलीज होने के समय क्या पता है इस फिल्म के तीसरे हिस्से की तैयारी शुरू हो छुकी है आपको बता दे केजी एफ टूप फिल्म को काफी बरे लेवर पर बनाया गया था तो जाहिर सी बात है इस फिल्म के तीसरे हिस्से को और भी ग्राण लेवर पर बनाया जाएगा तो आप कितने एक्साइटिट है इस फिल्म को देखने के लिए कॉमन करकर जरूर बताए फिर बिलेंगे एक नई वीडियो के साथ इस बारे में हैं संजे दत का करेक्टर अधीरा के किरदार को कितनी शक्तियों मिलेंगी क्या गबर की पदवी अधीरा छिनने को तयार है संजे दत 60 साल का मैन शाइल्ड, बैट बॉइ ऑफ बॉलिवूड और तमाम तरह के नाम 2018 के दिसेंबर में एक फिल्म आई थी के जीएस इसका फुल फॉर्म हुआ कॉलार गोल्ड फील्स कन्नट सिनिमा इतिहास की सबसे सफल फिल्म जिसकी ओल टाइम वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 250 करोड के पार थी फिर हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाहु बली फ्रेंशाइजी और 2.0 के बाद तीसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी इंट्रेस्टिंग बात ये थी कि ये सारी अचीव्मेंट कहानी के एक उकड़े को मिली है लेकिन पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त जिस फिल्म में बीच हुई कहानी दिखाई जाएगी उसके नाम केजेफ चाप्टर 2 अब बात आती है इस सबसे संजेद दत के कनेक्शन की तो ये हम जानती हैं कि संजेफ फिल्म में अधीरा का किरदार करने वाले हैं लेकिन अब बात आती है जब केजेफ में अधीरा था ही नहीं तो ये कहां से जन्मा दत इस से पहले अगनी पत में कांचा चीना जैसा बिवत्तर करदार निभा चुके हैं एजेफ टू के बारे में बात करते हुए संजेद दत ने एक मीडिया इंटरकनेक्शन से बताया था कि उनका ये किरदार Avengers Endgame के Supervalent Thenos की नकल पर नहीं बनाया गया है क्योंकि जबसे मेरी यानी अधीरा के पोस्टर आए हैं जबसे तबसे इस किरदार को Thenos से ही कंपेर कर रहे हैं जो कि ठीक नहीं है क्योंकि इस किरदार की अपनी एक अलग पहच्चान है अगर आप सब ऐसे कहोगे तो इसे बुरा लगेगा और सजा रौकी भुक देगा हमारा कहने का मतलब है कि बेटा सोजा गबर आ जाएगा कि पदवी अब अधीरा को दे दी जाएगी अब सब की मा कहां करेगी कि बेटा सोजा अधीरा आ जाएगा लेकिन आजकल के बच्चे इतने होशियार हैं कि उन्हें किसी से डर नहीं लगता बलकि उन्हें ये सब देखना काफी पसंद है यही कारण है अधीरा के रोल को ऐसे प्रोट करने के लिए फिर एक व्रग के लोगों को ये पसंद आए आपको क्या रखता है क्या आजकल के बच्चे अधीरा से डरेंगे या अधीरा की करदार को इंजॉय करेंगे रवीना टंडन से पहले कौन कोई आक्रिस निभाच चुकी है प्रधान मंतरी का करदार हेलो फ्रेंज आप देखे रे बॉलिग्राफ स्टीडियो मैंन सोरी का ज्राल दोस्तों येस स्टार के जीएफ चाप्टर 2 14 अप्रेल को रिलीज होने वाली है और इसमें रवीना टंडन का बहुत ही एहम करदार होने वाला है वो भारत की प्रधान मंतरी बनी है रमीका सेन वही दोस्तों आपको बदा देख कि ऐसे बहुत से आक्टरस हैं जिन्होंने इस से पहले प्रधान मंतरी इंदरा गानी का रोल प्ले किया चलिए इस बारे में आपको बदाते हैं साल 2015 में आई नवाजवदीन सिधी की और रादीका आक्टरे की फिल्म माजीद अमाउटिन में दीबा साही बनी थी भारत की प्रधान मंतरी इंदरा गांधी इस रोल को काफी ज़्यदा पसंद किया गया और इस फिल्म की प्रड्यूसर भी वही थी सुप्रिया विनोद जो की कुछ तो है से अपने करियर की शुरुआत करी थी और मधूर बंदार कर की फिल्म इंद इंदरा गांधी का रोल उन्होंने प्ले किया था अवंतिका अकरकर 2017 में आई सुनाक्षी सिना की फिल्म नूर से अभिने के शुरुआत करने वाली अवंतिका को उनके लुक्स की वज़य से बहुत बादा पसंद किया गया इसलिए नवाजुदी सिती की स्थार ठाकरे उन पर अपना यह लुक शेयर किया हालंकि इतना पसंद नहीं किया गया और सुफल था पूरवग इस रोल को नहीं निभा पाई फ्लोरा जेकब का नाम भी शामिल है साल 2018 में रेट फिल्म आई थी जिसमें वो इंद्रा गांधी बनी थी और काफी पसंद किया गया था इसके बाद हो 2021 में तमिलाडु की दिवंगत मुख्यमत्री जैल हलिता की बायपिक थलाईवी में भी पी-म की गरदार में नज़र आ और मेकप आर्टेस भी उस ताइम बहुत ज़ादा चल्शाओं में रहा वहीं दोस्तों अजीर दिव गन की 2021 में आई फिल्म भूझ द प्राइड ऑफ इंडिया में नवनी परिहार बनी थी इंदिरा गांधी फिल्म में उनकी भूमी का थोड़ी देर की थी लेकिन उसके ब वह बहुत ज़ादा एक्साइट है फैंस भी वेट कर रहे हैं उने परदे पर देखने का आप कितना इंदजार कर रहे हैं केजी अफ चैप्टर टू का नीचे कमें सेक्शन में बताएगी हेलो और वेलकम टू बॉलिग्राडू स्टूडियोस कन्यनर सुपरस्टार यश की अपकमिंग फिल्म केजेफटू जल्दी थीटर्स में धमागा करने वाली है इस फिल्म को लेकर हिंदी सिनेत दर्शोकों के बीच खाथा क्रेज है ताब और तोड़े एडवांस बुकिं अच्छा था लोगों से वो भी साउथ इंडूस्ट्री के लोगों से जिसका आज जवाब खुद साउथ के एक्टर यश ने दिया है दरसल फिल्म डिरेक्टर एसस राजा मॉल की फिल्म ट्रिपल र के ग्रैंट प्रमोशन के वग सलमान गान भी एक इविंट का हिसा बने उन्होंने डिरेक्टर एसस राजा मॉल की इस फिल्म की जम कर तारीफ की थी साथ ही उन्होंने हैरानी जताती वे पूछा था कि साउथ सिनिमा की फिल्म में इतना अच्छा पर्फॉर्म कैसे कर रही है मगर हमारी फिल्म साउथ में आखिर क्यों नहीं चलती सलमान खान के कई दिनों तक मीडिया में सुर्ख्या पटो रही थी जब हाली में एक इंटर्व्यू के दोरान सल्मान खान के इस क्विश्चन का जवाब के जिफेम एक्टर यश्य पूछा गया होने कहा ऐसा नहीं है हमारी फिल्में भी यहां नहीं चलती थी फिर दुनिया के दूसरे हिस्से में क्या हो रहा है इस पर लोगों ने डव वर्जन बनाने शुरू किये इसके बाद लोग जो कंटेंट हम बना रहे हैं इससे परचीत हो गए मुझे लगता है कि शुरुवात में डव वर्जन एक मजा की तरह लिया गया ये सिर्फ एंटर्टेंमेंट के लिए था कोई से खास तवजों नहीं देता था मगर इससे लोग हमारी फिल्मों हमारे कंटेंट से फैमिलियर हो गए ये सब रातो राक नहीं हुआ इसके पीछे एक कड़ी मैनत लगी वेल दुस्तों बात तो सही है हम लोगों को याद है कि हम लोग साउट की फिल्में देखा करते थे और कितना मज़ाक उड़ाया करते थे कि कैसे एक एक एक्टर लाग मार कर पूरी ट्रेन को पीछे कर सकता है फिल्में ऐसे बहुत से सीन्स होते थे जिनका हम मज़ाक उड़ाते थे लेकिन धीरे धीरे वक्त बदला और स्टोरी टेलिंग का जरिया बदला आज हम साउथ की फिल्मों को बहुत ज्यादा देखना पसंद करते हैं यश ने बदलते वक्त के लिए डारेक्टर एसस राजा मौली की फिल्म बाहु बली को क्रेडिट दिया इसके बाद उन्होंने कहा मुझे लगता है कि ऐसा उस तरफ भी होना चाहिए अब वो इसे कर रहे हैं लोग अलग सिनेमा देखते हैं भले ही इसकी संख्या कम है लेकिन ये बजार बहुत बड़ा है इन चीजों से कैसे जुड़े हमारी संस्कृती में बहुत अंतर है लेकिन वो हमारी कमजोरी बनने के बजाए हमारी ताकत बने अगर वो अपना ज्यादा समय हमें दे सकते हैं तो हमें कुछ रिलेटिबल बनाना चाहिए बहुत सारी North Indian फिल्में हैं जो बड़े पैमाने पर हिट हैं। हमने बॉलिवोड स्टार्स की बहुत सारी फिल्में देखी हैं। हम सभी उन्हें प्यार करते हैं। लेकिन बजार की संभावन आए क्या है। मुझे लगता है मार्केट बहुत बड़ा है और इसमें काफी शमता है। और सलमान सर उस पहलू में सही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम देखते नहीं है। हम उन्हें देख रहे हैं। लेकिन बात यह है कि उन्हें फिल्म रिलीज करने के आलावा बाकी के पहलू को भी देखना चाहिए। I am totally agree with Yash। South की संस्कृति बिलकुल अलग है। Bollywood से बहुत ही उलट। क्यों नब Bollywood की फिल्मों में भी South की थोड़ी बहुत स्टोरी मिलाई जाए। उनकी संस्कृति को मिलाई जाए। ताकि Bollywood फिल्में भी South के बॉक्स ऑफिस पर कमाल कर पाए। आपको इस बारे में क्या कहना है नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राई शेयर करें। Thank you so much देखते रहें बॉलिग्राडू स्टूडियोज। KGF2 ये एक मूवी से जादा ब्रैड हो चुकी है। इस मूवी के पीछे की दिवान की इतनी ज्यादा बढ़नी कि जिरोग पाना ना मुम्किन है। दोस्तो हमने रॉकी भाई की तो बहुत सारी बाते कर ली। लेकिन इस बार हम बात करेंगे फिल्म की विलिट की यानी संजु बावा पी। अगर सामने वाला कमपाटिटर ही तगड़ा हो तो लड़नी मीज ब्यादा मजाता है। आप सब दो इस बात से वाकित होगे कि इस फिल्म की शूटिंग के दोरान हमारे अपने संजु बावा क्यांसर जैसे कंबीर बिमारी से बीड़े थे। लेकिन इसके बावजूद वो इस फिल्म की शूटिंग को टाइम से खदम करने की कोशिश कर रहे थे। इसे बीच उनकी और मीकर्स की बीच में बहुत सारी जगा हैस भी होगे। मेकर्स उनकी हेल्थ का ध्यार रखते हुए उनसे बार बार ये अपील कर रहे थे कि वो जो आक्शन सीन्स की शूटिंग है वो ग्रीन स्क्रीन बाग्राउंड मी करें जिससे उन्हें कोई दिक्कत ना आए लेकिन बावा नहीं ऐसा करनी से साफ साफ मरा कर दिया। उन्हों नहीं बोला कि आज तक मैंने अपने कारियर में ऐसे कुछ फेक नहीं किया और ना मैं आगे करना चाहूँगा। लेकिन मेकर्स उन्हें ये चीज़ करने पर बार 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 फ्रेशर बना रहे थे। इस बार बाबा ने बोला कि अगर मैं बाग्राउंड वाले सीन्स ही करने हैं तो मुझे इस फिल्म में रखने की जरूरत नहीं थी। जब मेकर्स ने बाबा का ये रूफ देखा तो वो भी मान गए कि संचे बाबा से कोई जीत नहीं सकता। और फिल्म की शूटिंग वैसे ही हुए चैसे संचे बाबो बना रहा जाने थे। दोस्तों खुकार लोगों के बीच में शूटिंग पर अपनी जीजार लगा देने वाले वुलिट को लोग कितना जादा पसंद करते हैं ये दीखना आप दो परता है। आप सब तो ये जात नहीं है कि इस फिल्म के दिल्देशन कौन के रहा है। और उन्होंने हाले में अपनी इंस्टा लाइफ पर आकर अपने फान्स से रू बरे हुए। उनके फान्स ने उनसे बहुत सारे क्वेशन्स पूछे थे। और स्ब से फ्रेकृइंट्ली ब्रुक्यों धुए还 रहा था कि उनके फेवरेट अप्तर्स कौन है। तो उन्होंने बताया कि उन्के फेवरेट अक्टर्स मेंसे एक है तलपति वजय। तो उनके फान्स नहीं इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उनको बस आप एक होड में डिफाइड करें तो उन्होंने बोला कि अब इस पर यह सवाल उठता है कि अगर प्रशाद नीर वजय को इतना पसंद करते हैं तो उन्होंने के लिए यश को क्यों चुना क्या थलापती नहीं माना कर दिया था यह फिल्म करने के लिए यह कुछ और ही बात है वेल यह सवालों के जवाब तो हमें भी नहीं पता और अब यह सवालों के जवाब हमें किस तरीके से मिलेंगे यह देखना काफी ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है EGM Chapter 2 का खुमार सिर्चर कर बोल रहा है और लोग इससे जहाते हैं हर लांग्विज में रिलीस हो लेकिन ऐसा करना जितना आसान लगता है उतना आसान नहीं लेकिन फिर भी मिकर्स नहीं पार्थ के देमाड़ पर इस फिल्म मुझ 6000 स्क्रीन पर इंडिया में रिलीस किया जाएगा ये फिल्म वर्जवाइट रुलीज होगी लेकिन मेकर अभी तक ये गन्फोर्म नहीं किया कि ये फॉरें में ही कितने स्क्रीन पर रुलीज होगी वेर ये सब बाते तो हमें पता चली जाएंगे लोग यश के चलवे देखने के लिए हमेशा एकसाइटेड रहते हैं और इसलिए भी KGF के दूसरे पार्ट के लिए लोग एकसाइटेड है KGF फिल्म ने यश के फिल्मी करियर को नई उचाईओ तक पहुचा दिया यश फैंस के बीच रॉकिंग स्टार के नाम से भी काफी पॉपुलर है यश का असली नाम नवीन कुमार गौरा है उन्होंने बहुत कम समय में ही करनट सिनेमा में अपनी पहचान बना ली है हाला कि यश को सबसे ज़्यादा पॉपुलरिटी मिली उनकी फिल्म KGF चाप्टर वन से इस फिल्म को भारत के साथ साथ विदेशों में भी काफी पसंद किया गया था यश के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि वो मिडल फ्लास फैमिली से संबन्द रखते हैं और उनके पिता बस ट्राइवर के रूप में काम करते थे मैसूर में अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद यश बैंगलोर अपने आक्टिंग ड्रीम को पूरा करने आए उन्होंने अपने करियर के शुरात नंदा गोखुला नाम के करना टीवी सीरियल से की थी KGF 2 को लेकर यश के फैंस बहुत एक्साइटेड हैं और KGF Chapter 2 इस समय देश की Most Awaited फिल्म है रौकी भाई के रूप में यश ये फिल्म अपने के साथ वॉक्स ओफिस पर भारी सफलता के साथ चर्चा में है लगता है सीकुल बहुत बढ़ा होने वाला है को लेकर हाइप नंबर्स में दिख रहा है क्योंकि अकेले हिंदी वर्जन में इंप्रेसिव नंबर है KGF 2 ने करीब 1.07 लाग टिकेट बेचे हैं और वो भी 12 घंटे के भीतर और उमीद की जा रही है तीन करोर टिकेट बेची जाएंगी आपको बता दे कि KGF फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया गया है तो जाहिर सी बात है इस फिल्म के सीकुल को और भी ब्रैंड लेवल पर बनाया जाएगा इस फिल्म के लिए लोगों के बीच भी भारी excitement और चोश देखने को मिल रहा है सोचो क्योंकि नाम हर इंसाम की अपनी पहचान होता है उसके नाम से ही लोग उसे बुलाते हैं इसलिए हम सब एक खास नाम और एक अलग identity से पहचाने जाते हैं ऐसे ही होता है फिल्मों में characters के नाम के साथ क्या आपने सोचा है कि क्यों हर फिल्म हर web series में हर character का नाम अलग होता है एक फिल्म में अलग-अलग किर्दार होते हैं और सब का अलग-अलग नाम क्यों तो आपको बता दे कि जब भी writer कोई कहानी लिखता है तो उसके दिमाग में वो कहानी का screen की तरह play होती रहती है उसका नाम प्रोबेबली फिल्मों और नाटकों में राजू शामू यही सब होते हैं क्योंकि चाय वाले पान वाले sweet होते हैं उन्हें कहां किसी से हथियार लेकर लड़ने जाना होता है इसी तरह फिल्मों के हर character को उसकी qualities के हिसाब से नाम दिया जाता है जैसे कोई बहुत शक्तिशाली है फिल्म का serious villain है तो उसे मोगैमवो, शेरा आधी नाम दिये जाते हैं वैसे ही एक नाम अभी काफी social media पर चल रहा है जो है अधीरा सुनने में ऐसा लग रहा है मानो कोई भारी भरकम इनसान जो काफी शक्तिशाली है जी हाँ आपने सही सोचा यही नाम है KGF2 में आने वाली villain का जो आजकल अपने खुंकार अंदाज कूल लुक और शक्तिशाली शक्सियत के लिए जाना जाता है लेकिन शायद आपने ये नहीं सोचा होगा कि इस खुंकार लुक का अधीरा नाम कैसे रखा गया तो आपको बता दे कि अधीरा की नाम का मतलब है एक मजबूत और बड़ी शक्षियत अधीरा का किर्दार फिल्म में काफी मजबूत है और साथी शक्तिशाली भी जो आपको ट्रेलर देखकर अंदाजा भी हो गया होगा जब अधीरा कहता है कहदो मैं आ रहा हूँ अपनी केजीएफ लेने उसकी शक्ति उसकी दमदार आवाज में नजर आ रही थी शायद इसलिए इसे ये नाम दिया गया ताकि ये ना तो पुराना नाम लगे और आज का यूथ इसे खुद से कनेक्ट भी कर सके बता दे केजीएफ फिल्म टू में अधीरा का एक विलन की भूमिका में होगा वहीं रौकी उर्फ यश एक गैंस्टर हीरो के किरदार में होगा फिल्म में रवीना का भी एक एहम किरदार होने वाला है जो 14 अप्रेल 2022 को सीनेमा में आने वाली है बरुन टेज की फिल्म को जेलना होगा भारी नुकसा कौन सी साउट फिल्म में जल्द आने वाली है फैंस की एंटरटेंटमेंट के लिए दोस्तों, बॉलिगार्ट स्टूडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले है इस साल आने वाली मोस्ट आमेटिटड फिल्म के बारे में फिल्म की रिलीज और उसके साथ आने वाली दूसरी फिल्मों के बारे में तो चलिए शिरू करते हैं आज का वीडियो जैसा कि हम सब चानते हैं कि KJP2 साल 14 प्रैल पर आने वाल है और अब तो कुछी दिनों में फिर्म का ट्रेलर भी रिलीस होने वाला है और सभी इस फिर्म के लिए काफी एक्साइटेड है वही यश की KJP2 के साथ विचर खलापती और पूजा हिगडे की डार्क एक्शन कॉमेडियों और फ्रिलर फिल्म वीस्ट भी रिलीस होने वाली है दिच्चिसमात यह है कि दोनों ही फिर्म में सेम स्टाइल की और दोनों में ही तगड़ा एक्शन दिखने वाला है साथ यश और विजय दोनों ही साथ सूपरस्टार में लॉयल पैस है दोनों का क्लैश होने वाला है खबर यह है कि सूपर क्लैश से बचने के लिए और फैंस को एक पेर चोइस देने के लिए दोनों में से एक फिल्म एक वीक प्रिपॉंट हो सकती है और अगर ऐसा होता है तो वरुण तेज की घनी जो आट अप्रैर को रिलीस होने वाली है उससे क्लैश जेड़ना पड़ सकता है आपको यह भी बता दे कि तेलगुप फिल्म घनी बहुत बार पहले भी उस्वान हो चुकी है अगर पेस्ट पहले रिलीस होती है तो घनी को इतना जादा फर्क नहीं पढ़ने वाला है लेकिन केजिप चेप्टर 2 प्रिपॉंट होती है तो फिल्म को क्लैश के साथ-साथ नुक्षान भी हो सकता है बिल हाल तो makers confident है और शायद असलिए वो केजिप चेप्टर 2 जैसी बड़ी फिल्म को टिक ओन करने के लिए भी रेडी है दोस्तों साथ 2022 फिल्म इंडस्टरी के लिए एक डर्निंग कोई साबित हो सकता है इस साथ theaters पूरी तरह से open हुए है और साथ ही बड़े stars की big budget film में रिलीस होने जारी है पर जाधा तर फिल्म ने साउथ की है उश्मा के बाद हाल ही में रिलीस हुई पवन कल्याना राणा दकुमाती के भीमला दायक और अजीत कुमान पली में रिलीस हुई और दोनों ने ही audience को कामती इफ्रेस किया हुआ है और साथ ही मार्च में प्रभास की रादिशाम रामचरोणों जूनियर एंटियार के ट्रिबल आर्ट जैसी बड़ी फिल्म में रिलीस होने वाली है और उसके बाद अप्रैल में यस की KGF चेप्टर 2 विजिस स्टारर बीस्ट प्रभास की सालार RC-15 जैसी फिल्म में वन बाई वन रिलीस होने वाली है साथी KGF चेप्टर 1 के धमाकेदार परफॉर्मेंस के बाप्र शांत नील और यस से काफी उमीदे हैं फैंस को साथी बॉलिवर्ट स्टार्स संचेदत और रमीना टेंडन की फिल्म में एंट्री ने फिल्म का बस बढ़ाया हुआ है KGF चेप्टर 2 ने फिल्म मार्केट में एक ऐसी रेप्टेशन बना ली है कि फिल्म के प्रिपॉर्ट या पोस्पॉर्ट होने से इस फिल्म को तो कोई परत नहीं पढ़ने वाला है लेकिन इस फिल्म के साथ रिलिस होने वाली बाकी की फिल्म को जरूर परकड़ेगा तो दोस्तों आप इस साल आने वाली कौन सी फिल्म के लिए excited है हमें comment box में जरूर बताएगा उमीड है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी ऐसी ही वीडियोज को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलिएगा यश के लिए नहीं तो किसके लिए आएगा अधिरा क्या हो सकता है फिर से गरुडा का राज हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेड स्टूडियोज में दक्षिन भारतिये हिट फिल्मों की जब भी बात की जाएगी तो केजी एफ 2 का नाम जरूर आएगा साउथ के फेमस हीरो यश्क ने रोकी भाई के किरदार निभा कर कई रिकोर्ड को तोड़ा है लेकिन इस फिल्म में यश्क के अलावा अगर किसी और ने सबसे ज़्यादा सुर्खिया बटोरी है तो वो है केजी एफ का विलन खतरनाक लुप से गरूडा ने सब का दिल जीत लिया है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि गरूडा का रोल निभाने वाले राजू असल जिंदकी में एक बोडिगार थे साउथ के स्टार यश की केजी एफ चेप्टर टू जल्द ही रिलीज होने वाली है फिल्म को लेकर शुरूआत से ही काफी बज़ बना रहा है और अब फिल्म के पहले पार्ट में विलन रहे गरूडा सब को याद आ रहे हैं गरूडा यानि की रामचंदर राजू ने 2018 में केजी एफ चेप्टर वन से ही अपने करियर की शुरूआत की पहली ही फिल्म में उन्होंने विलन का रोल ऐसे दमदार तरीके से निभाया की लोग कायल हो गए आपको जानकर हैरानी होगी कि रामचंदर एक्टिंग की दुनिया में एंट्री लेने से पहले बतौर बॉडिगार्ड काम कर रहे थे रामचंदर अपनी पहली फिल्म के हीरो यानि की यश के बॉडिगार्ड थे फिल्म में रामचंदर की प्रफॉर्मेंस देख कर कोई कह नहीं सकता कि ये उनकी पहली फिल्म थी और उनका फिल्मी दुनिया से कोई लेना देना नहीं था उनकी प्रफॉर्मेंस इतनी ज्यादा दमदार थी कि लोगों ने उन्हें खूब पसंद किया रामचंदर राजुने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि वो एक्टर बनेंगे लेकिन असलियत कभी-कभी सपने से हसीन होती है फिल्मों में आरा भी उनके लिए एक इत्फाक ही था दर असल केजीएफ के राइटर स्क्रिप्ट डिस्कस करने के लिए यश्के पाच पहुंते थे यहां उन्होंने रामचंदर को देखा और उन्हें देखते ही गरुडा के किरदार में फिट कर दिया राइटर ने रामचंदर को एक बार आउडिशन देने को कहा और फिर उनका रोल पका हो गया लेकिन लेकिन ट्विस्ट ये नहीं है कि जो गरुडा सबको लगता है कि मर गया लेकिन वो मरा ही नहीं हो तो जी हाँ गरुडा की वापसी हो रही है KGF2 में लेकिन KGF2 की राजा के रूप में नहीं बलकि वहां के दास और गुलाम के रूप में अब गरुडा अपनी ही सोने की खान में काम करेगा और वही अनुभव लेगा जो वो लोगों को आज तक देता रहा था ताकि उसको भी प जरूर बताएं की कौन सी है वो के रिदा जिसके डायलोग में पूरी मुवी को पलड़ दिया था हलो फ्रेंट्स फुल्गें बाग्टेयों फेप्रेट यूटूब चानल बॉलिग्राफ स्टुडियोस मैं आपढ़ना सुना आज आज आपके लिए लेकर आए हूँ के जिएफ चाप्ट टू से जुरी कई सारी छीहा दर्शे को कई सारी इंटरस्टिंग बाती तो इस विडियो को एंट तक जरूर से जरूर देखिएगा अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है और हजार लोग तुम्हारे पीछे खरे हैं तो तुम सिर्फ जंग जीतोगे लेकिन अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा ली और तुम सामने खरे हो तो तुम पूरी दुनिया जीत लोगे के जिएफ की कहानी शुरू एक छोटे से बच्चे से हुई थी उसकी छोटी सी मुठी में तब सिकों की खानक भली ही कम थी लेकिन जिगर में पूरा समंदर था वो हीरो नहीं बनना चाता था बनना था तो विलन ये छोटा सा पौधा कप को लार गोल्ड फिल्ड के लिए बर्गत बन लिया किसी को ख़बर नहीं लगी लेकिन क्या अपने कभी सोचा इस पौधे के बीच को जस्मानी सीचा था उसके सिर्फ एक डायलोग ने पूरी मुवी को पलट दिया था अगर अपने आखरी वक्त में उसमानी अपने बीची रौकी से जीत कर आने की कसम नहीं ली होती तो मिटी से सनी ख़दार में सोने साथ च्रमकता रौकी भाई पैदा नहीं होता किरिदार छोटा था लेकिन असरदार था ये किरिदार निभाया 27 साल की कंड़ा क्रश अर्चना जोट ने टौकी की मां का किरिदार निभाने वाली अर्चना नी अपने जीतार से खूप सुर्खियां बटोरी था आईए आपको बताते हैं अचिना जोल्स की प्रोफाइल के बारे में जिन्होंने अपनी चन मिंटों के किरदार से सभी का ध्यान आकिरशित किया था KGF चाप्टर वन ने साउट इंडास्ट्री में ही नहीं बलकि दुनिया भर के सिनेमा पर खास छाप छोरी थी 250 करोड से भी ज्यादा का बिसनस करने वाली सूपस्ता यश की KGF के नए कृती मान स्थापत किये थी कोलार की सोने की ख़दानों को लेकर कनट मुवी KGF ने धूम मचा दी थी KGF की कहानी किरदार मुवी का केमर से लेकर हर कलकार खुम लोग प्रिये हुआ था अब मुवी के दूसरे पार की बात करें तो बाहु बली फ्रेंशाइजी के बात आक्टर यश स्टारर मुवी KGF चाप्टर टू निश्यत रूप से इस साल रिलीज होने वाली सबसे Most Awaited Pan and The Sequel में से एक है आक्शन से भरपूर ड्रामा KGF चाप्टर टू को देखने के लिए दर्शको का उत्सा काफी बढ़ गया है और ऐसा लगता है कि मुवी के सिनेमा हरों में हिट होने से पहले ही Makers और फ्रांस के बीच ये एक्साइटमेंट बढ़ने वाला है दर्शल देशको के जिए चाप्टर टू के Makers मुवी का ट्रेलर रिलीज करने से पहले फ्रांस को उसाहित करने में कोई कसर नहीं जो रहे है यश स्टार मुवी के एक नए पोस्टर के साथ Makers ने मुवी की रिलीज टेट का एलान चे दिया है जिसके अनुसार मुवी च्वादा एप्र 2022 को रिलीज होगी और इसका ट्रेलर रिलीज होगा 27 मार्श 2022 को कर बनाता है की टेसर को रिलीज हुए एक साथ से भी ज्यादा वक्त हो चुका है लेकिन फांस के दिलों में ये डायलोग आज भी गुझ रहा है और वह भी क्यों ना आखिर के टेफ चाप्टर 1 ने जस लेवल का एंटेटीन्मेंट दर्शकों को दिया उसे भला कैसे भुलाया जा सकता है 2018 में रिलीज हुए कर्णड़ फिल्म के जीएफ को दर्शकों ने इतना प्यार दिया कि हारे एक पी जुबां पे रॉकी का किरदार ने भाने वाले आक्टर यश का ही नाम था लेकिन लेकिन अब लग भग चार सालमात इंड़ार खतम हुए क्योंकि KGF के मेकर्स ने KGF चाक्टर 2 की फाइनल ट्रेल और मूवी रिलीस देट अनांस कर दी है जसमें ट्रेलर 27 मार्च और मूवी 14 अप्रिल तक रिलीस होगी हालकि इससे पहले भी फिल्म की रिलीस देट आगे बढ़ाई चाल चुकी है लेकिन इस बार पूरी उमीद है कि दर्शकों को ये फिल्म सिनमा घर उमीद देखने को जरूर मिलने वाली है कीजियर चाप्टर 1 की तरह इस फिल्म का लेकर और निर्देशिन, डारेक्टिन, प्रशांत, नील लेकिया और ये वोमेबल पुंस के बानर के तले बढ़ी है जिसे तेलगू, तमिल, मलयालम और हिंदी में भी रिलीस किया चाएगा अब इस फिल्म में हमें KGF चाप्टर 1 के आगे की कहानी दिखाई चाहिए जिसमें फांस को कारिनाय और ताकतवर करदार देखने को बलेगे जिसमें सबसे ज्यादा बास है सांच वादाद के कारेक्टर अधीरा का जो देखने में किसी योंधा से कम नहीं लगते है जो रीना का करदार ने भारी है और टीजर से हमें पता चलता है कि उनकी क्यारक्टर को इस मूवी में भी और डेप दी गई है वहीं प्राइब मिनस्टर रमिका सेम के करदार में रवीना चननन के लग को भी खूब सरहा जा रहा है और खबरों की मानी तो वो इस फिल्म में एक बहुत जादा इंपॉर्टन कारेक्टर है जो कि रॉकी को रोक सकती है अब इस फिल्म में ये रॉकी के इतने ही सारे विलन्स है कि उप्रियों में इतना मुश्किल होगा उन में से एक नाम इनायत खलील का किर्णार निभाने वाले कलाकार बालकृष्णा का भी है जो इस पार्ट में रॉकी को कड़ी टक कर देंगे दर्शकों में इस बात को लेकर उपसार है कि इतने सारे अपुर्मेंस के होते हुए भी कैसे रॉकी केजिएफ की कमान अपने हाथ में रखेंगे और अपनी मां से किया हुआ वादा पूरा करेंगे रॉमान्स और आक्शन से भर पूर इस फिल्म का पूरा बजट सौ करोड से भी ज्यादा बताया जा रहा है और ओडिंस के क्रीज को देख कर लगता है कि ये फिल्म भी पार्ट 1 की तरह ब्लोगबस्टर स्ताबित हो गी साब उसे फार्म्स अपने फेवरेट कारेक्टर रॉकी को बड़े परदी पर देखने के लिए बेटाव है कहते है ना इंतजार का फल मीठा होता है पर अब ये तो मूबी रिलीस होने के बाद ही पता चलेगा कि मीकल्स अपनाजार को किस तरह बुन्ने में कया कामया बढ़ेते हैं परट 1 में रॉकी को जितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इसे कई ज्याद चनौतिया पार्ट 2 में उसका इंतजार कर रही है पर जो भी है इस दुनिया में सबसे बड़ा योधा मा होती है क्या अच्यूद कुमार की थी KGS पहली हिट फिल्स क्यों अच्यूद कुमार को है ये फिल्म पसंद आजकल जस फिल्म के हर चर्चे हो रहे है वो है फिल्म के चाप्टर 2 और भला हो भी क्यों ना क्योंकि इसकी पहली पार्ट लोगों को इतनी पसंद आई उसकी कहानी भी लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आई और इसकी लोगों इंतजार कर रहे हैं तो बस केजिये चाप्टर 2 का वैसे इस फिल्म में भी आपको वो हर एक क्यारेक्टर दिखाई देगा जिसकी वज़े से ये फिल्म हिट साबित हुई थी वैसे इस फिल्म में भी गुरू पंडियन का फिल्दार आपको फिल्कुल व पावर खत्म हो जाएगी अब खत्म होगा भी कैसे क्योंकि किर्दार खुद कुसी तरह देखेंगे चैसे केजिये प्राप्टर पर में हमेज देखा था अब देखना यह है और जिस अच्यूद कुमार को कितना पसंद करते हैं बात के देख स्लम की तो यह एक तान इंज्य इस फिल्म है जोसे पात भाशाओं में रिलीज दिया जाएगा इस फिल्म में या श्रीमी दी प्रकाश्टा क्यों गड़े थे यश उडूपी कहां खेला यशने क्रिकेट कहां है उडूपी जिला किस स्टूडियो में बना है केजी एफ टू का संगीत हलो दोस्तो मेरा नाम है रोहित नारवारा और आपका स्वागत है बॉलिग्राइट स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में कुंडापूर में केजी एफ टू स्टार यश की स्थानिय लड़कों के साथ क्रिकेट खेलते हुए वीडियो और तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है और सभी की सरहना हो रही है बता दे यश निर्देशक प्रशांत नील और निर्माता किरंगादूर की फिल्म क KGF2 के गानों को अंतिम रूप देने के लिए कुंडापूर स्थित संगीत निर्देशक रवी बसरूर के सूडियों में थे लेकिन क्या आपको पता है कहां है उडूपी जिला बता दे ये भारत के करनाटक राज्य का एक जिला है जिले का मुख्याले उडूपी है जिला अरब सागर के टट के किनारे पर बना हुआ है और मंगलूर से उत्तर में पड़ता है यहां प्रसित मनिपाल सेक्षनिक संस्थान है जो शेहर के आसपास फैला है धार्मिक परंपरा में द्वैत सिधान का परवर्तन और कारे भूमी यही नगरी रही है भारत में अभी भी क हम तक पहुँचाने का एक सहारा बन गया है जिसका उधारन ये जिला है वैसे बता दे यश एंड टीम ने काम से समय निकाल कर गवी बसरूर के स्टूडियो के बगल में मैदान में लड़कों के साथ क्रिकट खेला यश की खेल भावना की काफी सरहना की गई क्योंकि उन्ह गुड़ा मंदिर में भी पूजा अर्चना की बता दे फिल्म 14 अप्रैल को रिलीज के लिए तैयार है जिसकी कहानी रमिका सेन की कूर्सी से शुरू होते हुए अधीरा के महल तक जाएगी लेकिन अधीरा और रमिका की मुलाकात पूरी फिल्म में कहीं भी नहीं होगी दो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवर्ट मौत को भी बतल जाए इतना खुन देखके लगता है इसे बड़ी बेहर हमी जमारा है किस फिल्म से क्लाश होते होते बच गई क्या कनेक्शन है संजदत का रौकी नाम से क्या अब नहीं चलेगा नौरा का जादू नमस्कार दोस्तों एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बॉलिग्राप स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी उन्होंने एक कर्णर सीरियल से अपना सफर शूरू किया और आज वो केजिव स्टार के नाम से बुलाया जाते हैं दोस्तों सब तरफ उनका क्रेस बढ़ता ही जा रहा है बढ़ता ही जा रहा है दर्शक तो उनकी एक जलत देखकर ही पागल हो रहे है उनकी फिल्म केजिव अब आप सोच रही होंगे की कैसे तो आपको बता दे कि उनकी डेब्यू फिल्म का नाम भी रौकी था जो कि उस समय काफी सूपर हिट रही थी और अब वो इस फिल्म में भी अपना दंदार परफॉर्मेंस देने जा रही है तो हुआ ना जबर्दस कनेक्शन लेकिन दोस् तो महबूबा गाने पर अपना सिजलिंग अंदास दिखाने वाली है नौरा फतिही का डांस तो दर्शकु के दिलो दिमाग पर चा चुका है उनके बेरी डांस के काफी दिवाने देखने को मिलेंगे पर कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सारी गानों में उनका एक ही सारा भी तो शामिल है जो कुछ अलग कमाल दिखा सकती है और तो और दोस्तों अब तो फिर्म पुष्पा से समान्था ने भी साबित कर दिया है कि वो भी किसी से कम नहीं है इस बार तो कुछ हटके देखने को मिलेगा ही ऐसी दर्शकु को आशा है और एक खुशकबरी जा आ रही है पर साउथ सुपरस्टार ठलापती विजे की आने वाली फिर्म बीस्ट जो 14 मार्च को रिलीज होने वाली थी उसे मेकर्स ने किसी दूर्ट क्या कहां आमिर के भाई फैसल खान ने फिल्मों के क्लाशिस के उपर किसको दीप उनीत राजकुमार ने बढ़ाई है नमस्कार दोस्तों एक बार फिरसाब सभी का स्वागत है बॉलिकराथ स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कात्यागी कैसे हैं आप सब लोग हम जानते हैं कि जब से कीजिव 2 का ट्रेलर और पोस्ट रिवील हुआ है आपके लिए इंतजार करना थोड़ा मुश्किल है पर कोई नहीं दोस्तों अब काफी कम समय बचा है फिर्म को रिलीज होने में तब तक के लिए हम कुछ खबरों पर नज़ कीजिव की सक्सिस के बार डिरेक्टर प्रशाद नील ने सेकंड पार्ट बनाने का फैसला किया था और आप लोगों का इतना सारा प्यार देखकर उन्हें काफी खुशी हो रही है और यकीन भी है कि दर्शक इस फिर्म को भी उतना ही प्यार देने वाले है कंडर की फिर्म की लीड ही रोइन होने वाली है खूब सूरत अक्टरिस श्री नदीश शेती और उनके साथ पॉलिटिकल तड़का लगाने आ रहे है रवीना तंदिन वैसे ट्रेलर सबसे सामने आया है तब से सबके हो शुड़ गए है दर्शक तो हैरान थे ही पर सिलेब्रिटी पॉलिवुड के हंसम हं कृतिक लॉशन भी इसमें पीचे नहीं है उनके इसाब से एक फिल्म इतने सारे शेट्स दिखाना बहुत बड़ी बात है टीजर देखने के बाद उन्होंने यश के जनम दिन पर कहा की टीजर जबरदस्थ है और साथ ही में आप भी अब ज्यादा इंतजार नहीं कर सकते हैं उनके बाद सुपरस्टार शिवकार्ति के एन और मोहलाल ने भी खूब तारीफ की है करना डिनास्ति के अन्ना यानिकी मेगा सुपरस्टार पुनीत राज कुमार अब हमारे बीच नहीं है पर उनके अकाउंट से भी यश को धेर सारी बताईयां अब देखिए आमिर खान की फमलाग सिंग चड़ा भी उसी वक्त रिलीज होने वाली है तो जाहिर सी बात है कि क्लाशेस तो होंगे ही और इस पर कहते हुए आमिर के भाई डिरेक्टर फैजल खान ने कहा मैंने देखा रिलीज इंडेट को लेकर काफी परिशानी हो रही है पर दोनों ही फल में कमाल की हैं और अगर ये दोनों एक दिन रिलीज होंगी तो मैं चाहूंगा कि दोनों को ही उतना प्यार मिले क्योंकि ऐसे पहले भी हुआ है जब फमलगान और गदर आमने सामने आएगी वेल गाईस प्रिशान अगर तुमने हिमत हो की हजार लोग तुम उनके सामने खड़े हो तो पूरी दुनिया जीत चाहोगे क्या कंफर्म हो गए हैं फिल्म के ब्रॉड कास्ट राइट्स कहां पहुची फिल्म की पूरी टीम मननत मांगने केजिफ चैप्टर टू के प्रीमियर पर दिन पर दिन देरी के बाद प्रॉडक्शन टीम ने पुष्टी की है कि फिल्म स्वाधा एप्रिल 2022 को सिनिमा घरों में रिलीज होगी केजिफ चैप्टर टू का प्रीमियर ऑक्टूबर 2020 के एंड में होने वाला था लेकिन चल रहे कोरोना वारिस महामारी और संड्रेदत के हेल्थ इश्यू से जिड़े प्रॉब्लम्स के कारण इसे डिले करना पड़ा 6 जुलाई को प्रशान नील द्वारा एक नई पोस्ट इमेज शियर की गई थी शुक्र है हमें उसके बाद बहुत लंबा इंतजा नहीं करना पड़ा में लीड आक्टर यश्ट ने ऑगस्ट 2021 में अपने सोशल मीडिया पेज पर पुष्टी की कि 14 एप्रिल 2022 के लिए एक नई डेट सेट की जाएगी नई रिलीज की तारीक के साथ यह पता चला कि जी नेटवर्क ने ओफिशल तौर पर केज़ेफ चैप्टर टू के करनड, तमिल, तेलगू और मल्यालम वर्जिन्स के स्ट्रीमिक राइट्स हासल कर लिए हैं जी टमिल तमिल भाषा की डबिंग को ब्राइटकास्ट करेगा जिसमें जी तेलगू, जी करनड और जी केरलम मल्यालम डबिंग के लिए ब्राइटकास्ट करेंगे इंटरनेशनली खबरें ऐसी आई हैं कि Amazon Prime वीडियो मई 2020 से सोचल मीडिया पर सरकुलिट होने वारी ब्राइटकास्टिंग राइट्स को खरीदने में इंट्रेस्टेड है मार्श 2021 में नई अफ़ाहें ओनलाइन फैलने लगी कि फिल्म को Amazon पर 55 करोल रुपे में बेचा गया था हाला कि Let's OTT Global Twitter पेज ने कहा कि Amazon Prime अभी भी पोस्ट प्रोड़क्शन डिजिटल रिलीस पर बातचीत कर रहा है केजिएफ चैप्टर 2 के हिंदी डिव वर्जिंज की प्लैनिंग यश द्वारा खुद की जाने वाली थी उन्होंने कहा कि वह हिंदी डियालॉक्स के लिए अपने एक्सिंट को परफेक्ट करना चाहते हैं हाला कि जब यह बात पता चली कि यश डविंग पर काम नहीं करेंगे यह कहते हुए कि बड़े परदे पर दर्शकों के एक्सिंट को समझना मुश्किल हो सकता है वही हाली में एक ख़वर सामने आई करनट स्टार्क यश ने केजिय अफ चैप्टर टू टीम के साथ कोलूर मुकामबिका मंदिर के धर्शन और पूजा अचना करने गए थे उन्होंने फिल्म की सफलता के लिए केजिय अफ चैप्टर वन की रिलीस से पहले मंदिर में पूजा अचना की वे पिछले दो दिनों से प्रोमोशन शुरू करने की तैयारी में हैं केजिय अफ चैप्टर टू काफी बड़े पैमाने पर बनाई जा रही है अगर तुमने हिम्मत हो की हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा ले कि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरी दुनिया जीत जाओगे कुदरत का अरिश्मान देको उसरात दो गटाए होई की जी एफ पी बिल गया और वो भी बैदा होगे वो भाई कह तेरे बाप कह रहा नहीं रहे तेरे बाप कही है और तेरा बाप पुला है उसका कोई नामों निशान इतिहास के पनों में नहीं रहना चाहिए I am enforcing the army and signing a death warrant of the biggest criminal in India क्या आपसी फूट से होगा रॉकी को फाइदा क्या अधीरा हो जाएंगे रॉकी की साइड जी हां दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉनिक राप्द स्टूडियोस की इस नई पेशकर्स में जब भी हम थेटर में किसी फिल्म को देखने जाते हैं तो हमें उस फिल्म से काफी ज़ादा expectations होती है अक्सर हम किसी फिल्म को देखने जाने से पहले उस फिल्म के बारे में रिसर्च करते हैं फिल्म के बारे में आई रिव्यूस परते हैं अपने दोस्तों से उस फिल्म की रेटिंग्स और फिल्म के बारे में पूसते हैं अगर इसके बाद जब हम फिल्म को देखकर वापस आते हैं तो सब को उस फिल्म के बारे में अक्सद बताते हैं इसे ही कहते हैं वर्ड ओफ माउथ और accept इस word of mouth से ही किसी भी फिल्म को hit या flop होने का पता चलता है जब KGF chapter 1 theaters में लगी थी तो सभी ने इस फिल्म की तारीफ की और अपने दोस्तों और जानने वालों को इस फिल्म को देखने के लिए कहा और कुछ ऐसे ही ये फिल्म इतनी बड़ी super eight film बन गई अब ये तो सभी जानते हैं कि इस फिल्म का अगला पार जल्दी आने वाला है और ऐसे में सभी को इस फिल्म के सीक्विल से बड़ी उमीद है और साथ ही इस फिल्म के सीप्योल को लेकर बहुती ज़्यादा क्यूरियूसिटी भी है तो चलिए हम आपको पताते हैं कि क्या हो सकता है केजियर चैप्टर टू में हम आपको बता देते हैं कि इस फिल्म के ट्रिलर में हमें दिखाया गया है कि इस बार रोकी अपनी माँ को किये गए वादे को पूरा करेंगे और अगर कोई भी उनके इस वादे को पूरा करने के रास्ते में आता है तो रोकी उसे छोड़ेगा नहीं जिससे हमें ये तो पता चलता है कि इस बार हमें रोकी का बहुती खतरनाक और खुंकार वर्जन देखने को मिलने वाला है के जिएफ पार्ट बन का एंड रोकी के साथ खत्म हुआ था जिसमें रोकी करुणा को मारने के बाद के जिएफ का राजा बन जाता है अब रोकी की मदद से सूर्य वर्दन के पांस सपोर्टर्स एंड्रियू, राजंद, देसाई, गुरू, पांडियन, कमल और अधीरा सोने की खान पर अपना हाथ रखने की सबसे वड़ी मुश्किल को दूर कर देते हैं यानि की गरुणा को मरवा देते हैं रोकी के दौरा अब कुछ समय बाद ऐसा लगता है कि रोकी की वज़े से इन सब के बीच फूट पर जाएगी और सब के अलग-अलग प्लांस हैं और आखिर में अधीरा रोकी की मदद करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाएगा ये होने वाला है केचियफ चेप्टर टू में तो दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवक मौत को भी बतल जाएगा इतना खून देखके लगता है इसे बड़ी बेरहमी समा रहा है सर ये खून उसका नहीं हमारे लोग को गए फिल्म के लिए कितना बड़ा सेक्रिफाइस किया है श्रीन दिन है टीम क्यों कर रही है संजदात को सलाम नमस्कार एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूरियोस में और मैं हूँ आपके साथ नुश्का त्यागी अब दिन पर दिन सब की नज़रे एक ही फिल्म पर ठीकी हुई है और वो है केजियव 2 जिसे लेकर आ रहे है हमारे रौकी भाई रौकी की एक जलग देखकर दर्शक दीवाने हो रहे हैं जिससे साफ पता चलता है कि वो अभी जादा इंतजार नहीं कर पाएंगे वैसे दोस्तों 2018 में केजियव चाप्टर वन का जादू अभी तक तम नहीं हुआ है दर्शक को आज भी फिल्म की कहानी से लेकर डायलॉग तक सब कुछ याद है और अब उसी जादू को दुगना करने के लिए डिरेक्टर प्रशान दील चाप्टर टू को लेकर आ रहे हैं सूपरस्टार याश फिर से एक बार फिर रोके भाई के अफ्तार में नज़र आने वाले है उसके स्टाइल को हर तरफ कापी किया जा रहा है वैसे बात कर एक कहानी की तो इस बार और हटके होने वाली है फिल्म में दुश्मनी लड़ाई तो देखने को मिलेगी ही पर साथ में काफी सीक्रिट्स को रिवील किया जाएगा सारी मुंबई पर राज करने के लिए और सबसे अमीर बनने के लिए एक दूसरे को नीचे गिराने की कोशिय भी होगी आक्षिन के साथ साथ ये अश्का रोमांटिक अंदास भी देखने को मिलेगा उनकी हिरोईन यानिकी श्रीनिदी शेट्टी के साथ में श्रीनिदी दोसा सोला की मिस्स डीवा रह चुकी हैं जिसके बाद उनोंने फिल्मे दुनिया में करदम रखा था अब वैसे तो श्रीनिदी इस फिल्म को लेकर काफी जादा खुश है पर अपनी खुशी को जाहिर करते हुए उन्होंने एक इंटर्वी में कहा था कि इस फिल्म का हिस्सा बनना मेरा सपना था और इसके लिए मुझे कुर्बानी भी देनी पड़ी मेरे पास इस फिल्म से पहले साथ फिल्मों का उफर मिला था जिसमें दो तेलगू, दो तमिल और तीन कर्नर फिल्म शामल थी पर इस मेगा फिल्म को हाथ से जाने देना मतलब बहुत बड़ी भूल होती पर खेर अभी इसके बाद शुरी निदी के पास काफी अच्छी ओफर आने वाले हैं इसमें कोई शक नहीं है दोस्तों अब मिलते हैं फिल्म के बुलन से जिसका नाम है अधीरा और अधीरा का किरदार ने भाने वाले हैं बॉलिवुट की खलनायत संजदत यानि की संजु बाबा संज ने भी बताया कि उनका साउथ इंडास्ट्री में काम करने का एक्सपीरेंस काफी अच्छा रहा उनके काम के साथ-साथ फिल्म की पूरी टीम ने और एक वजा के लिए उने अप्रिशेट भी किया गया था फिल्म की शूटिंग से पहले संजे कांसर से लड़ रहे थे हाला कि अभी वह बिल्कुल ठीक हैं पर वह दौर उनके लिए काफी जाता मुश्किल था इमोशनली और फिजिकली पर तब भी एक जजबे के साथ उन्होंने फिल्म की शूटिंग पूरा करने का वादा शिदत से निभाया और इसलिए यश ने भी उनके जजबे को सलाम कि यह फिम दो सुबर ब्लॉकबस्टर होने वाई है पर एक अवार्ड फॉंक्शन में यश को केजिएफ के लिए वाड मिला था तब उन्होंने ओडिन से एक बादा किया था उन्होंने ओडिन से कहा था कि करनेर इंडास्टी को ग्लोबल बनाने का हम सब का सबना जरूर पू अधिरा के लुक से हुआ किस का नर्ड एक्टर का कमपेरिजन इसके बारे में क्या बोले के टार एक्टर प्रशान नील क्या दोनों के बीच कमपेरिजन करना होगा गलत जिहां दोस्तों एक बार फिट से हम सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राब्ड स्टुडियोस के फिल्मिंग कल्यारे में फिल्म के जीएफटू को लेकर लोगों के ऐक्साइटमेंट इस हद तक बढ़ चुकी है कि उन्हें दूसरी फिल्म में भी के जीएफट के एक्टर्स ही नज़राते है या यूँ कहें कि KGF के कैरेक्टर्स उन्हें दूसरी फिल्म में दिखाई देने लगे हैं ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाली में जब कन्नर एक्टर स्रीनागर केटी ने अपनी आने वाली फिल्म गोवली से अपना पोस्टर रिलीस किया जिसमें उनका फिल्म में होने वाला लुक दिखाई गया है तब तक कई लोगोंने उनके लुक को KGF 2 के अधीरा यानी की संजयतत के लुक से कंपेर करना शुरू कर दिया वही जैसे ही इसके बारे में KGF चेप्टर के डायरेक्टर को पता चला उन्होंने इसके बारे में अपनी राय रखी आपको बता दे कि इस पर उनका ये कहना था कि KGF 2 में अधीरा का लुक वाइकिंग्स के रॉब रूट्री से इंस्पायर है और गोवली के मेकर्स श्री नागर केटी को अपने हिसाब से अलग लुक देने की कोशिश की गई है इसलिए इन दोनों के लोग को कमपेरिजन करना सही नहीं होगा लेकिन डायरेक्टर की इस बात को न सुनते हुए अभी भी लोगों ने फिल्मَّ गोवली को ट्रोल करना बंदद ही किया अब ट्रोलर्स चाहे जो भी कहें लेकिन मेकर्स उनके कहने पर फिल्म में करेक्टर के लोग को फिर से डिजाइन नहीं करेंगे अब आगे देखना तो ये होगा कि KGF 2 के कारण श्री नागर किटी की फिल्म पर कोई बुरा सर्तू नहीं पड़ता या इसकी वज़े से फिल्म का फ्री में प्रमोशन होता है वैसे KGF 2 एक पैन इंडिया फिल्म है जिसे पांच भाशाओं में बना गया है इस फिल्म में आपको यस, संजेदत, एंडियू, रविना टंडन, सीनेदी, शेठी और प्रकास राज एहम रोल में नज़र आने वाले हैं इस फिल्म को देखने के लिए लोगों के बीच जो एक्साइटमेंट है उसे देखकर तो यही बता जा रहा है कि यह फिल्म एक बार फिर से बॉक्स आफिस पर नए रिकॉर्ड बनाएगी फिल्म की रिलीज को पहले कई बार टाला जा चुका है लिकिन इस बार मेकर्स ने ये साफ तोर पर कह दिया है कि इस बार फिर्म तेय तारीख पर ही रिलीस की जाएगी आपको बता देगा क्या है डारेक्टर प्रशांत नील की स्ट्रेटिजी कौन से बंधन तोड़े डारेक्टर ने केजी अफ के साथ क्या है उनके आगे के प्लांस हेलो दोस्तों मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉली ग्रेड स्टूडियोज के दल्चस्प गलियारे में कहते हैं कि कहानी एक फिल्म की सच्ची आत्मा है हाला कि बड़े पैमाने पर दर्शकों का ध्यान आकरशित करने के लिए एक राइटर को अपनी कहानी को इस तरह से लिखने की जरूरत है कि वो अपनी लिखी कहानी से ओडियन्स को बांध कर रखे इमोशन्स के साथ एक क्लियर संदेश बेजे जिसमें लेंग्विज बेरियर ना हो और केजी एप के डारेक्टर राइटर प्रशांत नील की फिल्में इस कसोटी पर खरी उतरती हैं और इसलिए उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट और उनकी कहानियों से ओडियन्स कनेक्ट कर पाती है केजी एप चैप्टर वन की रिलीज के बाद तर्शकों के हीरो यश नाम तो सुना ही होगा कि तारीफ करते नहीं थके अजीब तरह से यश के रूथलेस अवतार ने कई लोगों का दिल जीत लिया दिल्चस्प बात ये है कि जब जनवरी में केजी एप चैप्टर देखने को मिला जिसने उनके रॉंग टे खड़े कर दिये इसी तरह डारेक्टर की दूसरी अपकमिंग फिल्म सालार के पहले पोस्टर में प्रभास को पहले कभी न देखे गए अवतार में देखा गया क्योंकि उन्होंने एक डार्क और इंटेंस रूप से पोट्रे किया गया था जो थोड़ा सा हट कर था लेकिन बहुत प्रशंसा मिली लोगों के दिलों से अभी तक बाहु बली का सुरूर नहीं उतरा है तो कह सकते हैं बाहु बली से सालार का सफर प्रभास के लिए फिलहाल बढ़िया रहा है प्रशांत निल की आने वाली फिल्मों के के बाद हम अब बड़े पर पर कुछ एक्चुल एक्शन का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं जिसमें कई बड़े नाम और सीक्वेंसेज आपको दिखाई देने वाले हैं फिल्म के जीएफ चैप्टर वन की एंडिंग अधूरी थी जिसने कई लोगों को एक्साइटमेंट और दार्क सीक्रेट्स का खुलाशा करेगा लेकिन ये कोई सीक्रेट नहीं है कि प्रशांत ने केजीफ 2 के लिए कुछ शांदार एक्टर्स को नहीं लिया है कुछ नए करेक्टर्स को गहराई से उभरते हुए निर्देशक ने संजदत, रवीना टंडन और प्रकाश राज के साथ तई टैलेंट और नामी एक्टर को इस फिल्म से चोड़ा है जैसे रमेश राओ संजदत के डेडली केरेक्टर अधीरा के रूप में और रवीना रमीका सेन के रूप में भारत की प्रधान मंत्री के रूप में हमें देखने को इस बार मिलेगी साथ ही इनायक खलील विलोट रहा है अब आगे क्या होगा इसको लेकर तो हम प्रशांत नील पर भरोसार रखी सकते हैं दूसरी और हाला कि सालार और हैस्टेग एंटियार 31 के दूसरे कलाकारों का खुलासा होना बाकी है ये निश्चित रूप से एक grand affair होगा जब निर्माता at the end नामों की official घोशना करेंगे प्रशांत की पिछली दो फिल्मों में उग्रम और KGF ने कुछ captivating fight sequence दिखाए ये make sure किया जा सकता है कि उनके आने वाले projects भी पूरी तरह से action film lovers के लिए होगे KGF 2 और सालार action के तो action scenes के लिए आप सब वैसे ही काफ़े excited हैं क्योंकि एक तरफ Rocky हैं और दूसरी तरफ बाहु बली और अंबरीव द्वारा इन actions को choreograph किया जाएगा जिन होने पहले भी KGF के लिए काम किया है वही जूनियर NTR प्रशांत नील की फिल्म में या तो कुचीपुडी dancer या एक राजनितिक नेता की भूमिका निभाएंगे जो high voltage stunt भी करता दिखाई देगा खैर अभी के लिए हम KGF chapter 2 पर ही focus करेंगे जो अप्रेल 14 को इसी साल release के लिए तयार है कौन है ये अधिरा रोकी भाई का कोई पुराना दुश्मत क्या है इसकी चाहन So hello guys welcome back to your favorite YouTube channel Wally Grad Studios and I am your friend and your host Swati Tiwari So friends, happy news for everyone The Rocky or superstar Yashki die-hard fans Yashki is a star in the heart and heart Yashki is a star in the heart and heart His first superstar has been a powerful voice In the film KGF chapter 1 But how will the story stop here? Chapter 2 अभी तक उसके दुश्मनों की गिंती कम नहीं हुई है वही दुश्मन फिर से एक बार पर्दे पर रौकी से लड़ते हुए नजर आएंगे और उन्हें करारा जवाब देने के लिए रौकी लेकर आ रहा है के जी अफ चाप्टर टू कहानी इतनी इंट्रस्टिंग थी कि द गिरते बाल और आखों में गुस्सा यही है रौकी की पहचान रौकी की चाल उसका मूँ में सिग्रेट दबा कर घूमना और सब को टशन दिखाना काफी जबरदस्ट दिख रहा है ट्रेलर में और एक बात है कि रौकी का एक पुराना दुश्मन सामने आ चुका है उसके सा कर और खुद मुंबई का राजाब बनना चाहता है अधिरा का किरदार निभाएंगे बॉलिवुड के खलनाया संजेदर संजु बाबा से जब इस रोल के बारे में पूछा गया था तब उन्होंने इंटर्व्यू में बोला कि यह किरदार काफी जबरदस्ट दिखने वाल फिल्म में इसके अलावा दिखेंगी रॉकी भाई की हसीना रीना दिसाई यानी एक्ट्रस श्रीनिधी शेट्टी जो हमें केज यस चाप्टर वन में भी देख चुकी है जो इस बार भी एहम किरदार निभाते हुए नजर आएंगी फिर से एक बार रॉकी के साथ उनकी र लाने गए थे अब महनत के साथ भगवान का अशरवाद होना इन सूपर स्टार्स के लिए भी बहुत जरूरी है होमेबल फिल्म जैसे बड़े बैनर के साथ के जिए टू को डिरेक्ट करने वाले हैं मशहूर डिरेक्टर प्रशान निय जो फिल्म के सीक्वल को लेकर काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं चाप्टर वान की सक्सस के बात उन्हें इस फिल्म से भी काफी उम्मीदे हैं उनका ये कहना है की इस फिल्म को भी दर्शक उतना ही प्यार देंगे KGF2 के साथ हम और एक फिल्म को लेकर आ रहे हैं इसमें काफी सारे सर्प्राइज देखने को मिलेंगे और कई सीक्रिट्स खुलेंगे उस फिल्म को लेकर काफी कंफ्यूस भी हो सकते हैं हमें आशा है कि दर्शक उसके लिए भी उतना ही इंतिजार करेंगे वैसे फिल्म की रिलीस के बारे में बताया जाए तो KGF2 हमें 14 अपरेल 2022 को देखने को मिलेगी जैसे रॉकी कहता है कि डर होना चाहिए और वह भी दिल में होना चाहिए उसी तरह रॉकी को दर्शकों का धेर सारा प्यार चाहिए और हर बार चाहिए आपके हिसाप से कौन से सीन्स पर लगा कोपी पेस्ट का ठपा कौन से फिल्मों के सीन चुराए प्रशांत नील ने हेलो दोस्तों मैं नेतिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेंड स्टूडियोज के दिल्चस्प गलियारे में केजी एफ वन एक ऐसी फिल्म रही जिसने नकेवल पूरे देश की पबलिक को दिवाना बनाया बल्कि फिल्म के हीरो यश को स्टार से सूपर स्टार भी बना दिया और इस सूपर स्टार की जबरदस्ट फिल्म का आ रहा है सीक्वल यानी केजी एफ टू लेकिन क्या आप जानते हैं इस बहतरीन फिल्म के कई सीन्स ऐसे थे जो किसी और फिल्म से मिलते जुलते नजर आते हैं जिस पर कुछ लोगों ने सवाल भी उठाए जी हाँ, फिल्म 70s और 80s की एक रियल स्टोरी कॉलार गोल्ड ओफ फिल्ड पर बेस्ड है ऐसे ही एक और क्लासिक हॉलिवुड फिल्म दा गुड दा बैट एंड अगली फिल्म से ये इंस्पाइड लगती है क्योंकि इस फिल्म में जो बैग्राउंड म्यूजिक बचता है वो एक बिल्कुल अलग भाशा का था और केजीएफ में भी अगर आपने बैग्राउंड म्यूजिक पर ध्यान दिया होगा तो वो आपको थोड़ा थोड़ा एजिप्शन म्यूजिक की याद दिला देगा जो वापस से हमें आने वाले सीकुल में भी सुनने को मिले क्योंकि कई ऐसी चीजे हैं जो केजीएफ वन में दिखने के बाद वापस से केजीएफ टू में दिखेंगी ऐसे में फिल्म के कुछ सीन्स देख आपको बाहुबली की याद तो जरूर आई होगी फिल्म बाहुबली में जहां एक सो फुट का एक बड़ा स्टेचू माहेशमती किंग्डम में रहता है जिसे खीचने के लिए न जाने कितने स्लेवज लगे रहते हैं लेकिन जैसे उनके हाथ से रोप छूटने को होती है तबी वहाँ मूँ कवर करके एक महान इंसान आता है और स्टेचू को रस्टी से खीचता है और जैसे उसका चहरा दिखाते सभी जोर जोर से सब नारा लगाते हैं बाहुबली बाहुबली और ऐसा ही सेम सीन KGF2 के फर्स्ट लुक में दिखाया गया जहां यश ब्लू और वाइट शर्ट में पूरी लीडर वाली वाइब दे रहे हैं जहां कुछ लोगों का एक ग्रूप रसी की मदद से एक मैसिव पिलर खीच रहे हैं और उस पोस्टर के कैप्शन में लिखा थ ठीक ऐसे ही फिल्म की कहानी में रौकी भाई लोकल लोग जो KGF में काम करते हैं उनकी मदद करता है और उनको स्लेवरी से बचाता है ठीक ऐसे ही एक हालिवूड फिल्म ब्लड डायमंड में भी देखने को मिला था जहां अफरीका में डायमंड माइन का काम होता था और आस कौनों ही फिल्मों में रोकी का पार्ट इस पार्ट से इंस्पायर लगता है लेकिन असल खुलासा तो अब होगा जब KGF 2 14 अपरेल को बड़े परदे पर आएगी तब ही उठेगा राज की डायरेक्टर ने बाहुबली और हॉलिवूड की और किन-किन फिल्मों से कोपी क यह हैं फिल्म के सिंस कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवत मौत को भी बतल जाते हैं इतना खुन देखके लगता है इसे बड़ी बेहरेमी समा रहा है के जी एफ टू में संचे दत ने एक्शन सीन के लिए क्या किया जिससे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे जी हां दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्राद स्टूडियोज की इस नई पेशकश में कंडर सूपरस्टार यस की धमाकेदार फिल्म के जी एफ चैप्टर टू को लेकर लंबे समय से चचचा है इसका पहला चैप्टर काफी पसंद किया गया था और लोगों ने इसको भरपूर प्यार दिया था ऐसा कहा जाता है इस फिल्म के बाद ये इशका कद बढ़ा है और दूसरा चैप्टर काफी धमाकेदार होने वाला है लेकिन ये फिल्म संजदत के कारण और भी बड़ी होने वाली है क्योंकि वो इस फिल्म में एक दमदार नेगेटिव रोल में आ रहे हैं संजदत को इस फिल्म के लिए दमदार एक्शन सीक्वेंस शूट करना था और इसके लिए उनको बॉडी डवल दिया जा रहा था खबरों की माने तो अभी नेटा ने ऐसा करने से इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि वो बॉडी डवल का इस्तिमान नहीं करेंगे इसके बाद संजदत ने खतरनाक एक्शन सीक्वेंस खुदी शूट किये हैं जो की चर्चा में हैं संजदत इस फिल्म में अधीरा के किरदार में नजर आने वाले हैं जो पहले पार्ट में सामने आया था हालंकि उस फिल्म में अधीरा का चेहरा नहीं दिखाया गया था लेकिन इतना तैह हो गया है कि वो इस फिल्म में बड़ा धमाका करने वाले हैं संज़त दर्थ पहली बार किसी कंणर फिल्म में काम करने वाले हैं इसके अलावा फिल्म में अभने ती रवीना टंडन भी बहतरीन किरदार में नज़र आएंगी इस फिल्म की रिलीज को लेकर कुछ भीते नहीं होबा रहा है क्योंकि लगातार कोरोना वाइरस के केस देश में बढ़ रहे हैं ऐसे में कई बड़ी फिल्मों को आगे ढखेला साउथ की मोस्ट वेटेट फिल्म ट्रपलार को साथ जन्वरी को रिलीज नहीं किया गया था क्योंकि क्योंकि देश में एक आएक कोरोना के केस बढ़ने लगे थे वो भी ओमिक्रोन के जो की एक नया वैरियंट है इसकी वज़े से फिल्म की रिलीज डेट को आगे बढ़ा हैं यही कारण है कि मेकर्स ने इसको टालने का फैसला लिया कुछ समय पहले खबर आए थी कि यह फिल्म 14 अप्रेल 2022 को रिलीज की जाएगी इसको लेकर फैंस कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवर्थ मौत को भी बुद़ता है इतना खुन देखके लगता है इसे बड़ी बेहर रहमी जमारा है क्या रीजन है फिल्म को एक साथ बड़े पर उतारने का रियल में कौन सी भाषा का चलन बढ़ा था केजी एफ के समय हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगरट टूडियोज के फिल्मी गलियारे में केजी एफ फिल्म्स की बैग्राउंड स्टोरी कौलार गोल्ड माइन्स पर बेस्ड है जिसमें डारेक्टर ने थोड़ा फिक्शनल ड्रामा भी एड किया है वहीं क्या आप जानते हैं कि कौलार गोल्ड माइन्स जब अपने चरम पर थी उस वक्त केजी एफ तीस हजार माइन्स वरकर्स और उनके परिवारों का घर था और दुनिया भर से अनूभवी माइनर्स के साथ एक मल्टी एथनिक कम्यूनिटी थी जिन में से एक बड़ा हिस्सा कार्णवाल से था जो खदाने खुली तो लोकल लोग वहां काम करने से ना खुश थे क्योंकि ये बेहत खतरना काम था इसलिए तमिल लाडू और से मजदूर शिफ्ट कर गए और तमिल फिर ज्यादातर लोगों द्वारा बोली जाने वाली एक आम भाशा बन गई केजी एफ में एक बड़ी एंगलो इंडियन आबादी थी जिन में से कई ने 1947 में भारतिय स्वतंतरता के बाद ब्रीटिश वरकर्स की भूमिका निभाई ये सब बाते आपको फिल्म में तो देखने को नहीं मिलेगी लेकिन हाँ असल केजी एफ की कहानी का ये एक एहम हिसा रहा है ऐसे में अब 14 अपरेल 2022 को आ रही है केजी एफ टू और साथ ही उसी दिन आ रही है आमिर खान की लाल सिंग चठ्ठा पर क्या आपने कभी सोचा है कि सारी डेट छोड़ कर आमिर ने 14 अपरेल ही क्यों चुना इसके दो कारण हो सकते हैं पहला कि आमिर खान की फिल्म जो पिछले 3 साल से बन रही है और जिसके बारे में हर वक्त ये कहा जा रहा था कि फिल्म अब आएगी फिल्म अब आएगी लेकिन हुआ क्या फिल्म कब आ रही है इस साल फिल्म में इतने डिले के चलते जहां दर्शकों का मन फिल्म से उठसा गया था और फिल्म कहीं खोशी गई थी लेकिन जब से फिल्म के क्लैश का बज उड़ा है KGF2 के साथ तब से आमिर के फिल्म सुर्ख्यों में रहने लगी है तो ये कहा जा सकता है कि फिल्म को KGF2 के सामने लाना एक तरह से लाल सिंग चड़ा फिल्म के लिए अटेंशन पाना हो सकता है वहीं दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कि शायद मेकर्स को ये पता लग चुका है कि ये फिल्म बड़े पर इतना धमाल नहीं मचा पाएगी लेकिन आमिर का स्टारडम और उनकी आने वाले फिल्म्स मोगुल पर इतना काफी असर पड़ेगा अगर फिल्म फ्लोक हो गई तो लेकिन अगर फिल्म KGF2 जैसी दमदार फिल्म के सामने फिकी पड़ेगी तो मेकर्स को कवर अप करने में काफी आसान हो जाएगा क्योंकि सब को पता है कि KGF2 के सामने टिकना कितना मुश्किल है ऐसे में ये देखना कितना मज़ेदार होगा कि इस लड़ाई में जीत तो KGF2 की ही फिक्स है हमें ये देखना है कि आमिर खान की फिल्म हारती किसले अधिरा के लुक से हुआ किस का नर्ड एक्टर का कमपेरिजन इसके बारे में क्या बोले KGF के टैर एक्टर प्रशान नील क्या दोनों के बीच कमपेरिजन करना होगा गलत जी हाँ दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्राफ्ट स्टूडियोस के फिल्मिंग गल्यारे में फिल्म के जीएफ 2 को लेकर लोगों के एक्साइटमेंट इस हद तक बढ़ चुकी है कि उन्हें दूसरी फिल्म में भी के जीएफ के एक्टर्स ही नजर आते हैं या यूं कहें कि के जीएफ के करेक्टर्स उन लुक से कंपेर करना शुरू कर दिया वहीं जैसे ही इसके बारे में के जीएफ चेप्टर्स के डायरेक्टर को पता चला उन्होंने इसके बारे में अपनी राय रखी आपको बता दें कि इस पर उनका ये कहना था कि के जीएफ 2 में अधीरा का लोग वाइकिंग्स के करना बंद नहीं किया अब ट्रोलर्स चाहें जो भी कहें लेकिन मेकर्स उनके कहने पर फिल्म में कैरेक्टर को फिर से डिजाइन नहीं करेंगे अब आगे देखना तो ये होगा कि के कारण श्री नागर किटी की फिल्म पर कोई बुरा आसर तो नहीं पड़ता या इसकी व वाले हैं इस फिल्म को देखने के लिए लोगों के बीच जो एकसाइटमेंट है उसे देखकर तो यहीं बता जा रहा है कि ये फिल्म एक बार फिर से बॉक्स ऑफिस पर नए रिकॉर्ड बनाएगी फिल्म की रिलीज को पहले कई बार टाला जा चुका है लेकिन इस बार मे अच्का है क्या केजी अफ टू में दिखेगा रोकी का स्लेव्ज के लिए प्यार क्यों नहीं दिखाए हैं घुरू पांडियान के ट्रू इंटेंशन्स हेलो दोस्तू मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेड स्टूडियोज के फिल्मी गलियारे में अक्सर हम किसी भी एक्टर या एक्टरेस को अपना फेवरेट इसलिए कहते हैं क्योंकि उस एक्टर या एक्टरेस की अदाकारी हमें पसंद आती हैं और हम उनकी फिल्मों को पसंद करते हैं शारुख खान के फैंस उनकी रोमेंस वरी फिल्मों के फैंस हैं और वहीं दूसरी और आमीर खान जिनने बॉलिवुड का मिस्टर परफेक्शनिस्ट के नाम से जाना जाता है अक्सर बॉलिवुड फिल्मों में अपनी मैथड एक्टिंग के लिए जाने जाते हैं और उनके फेंज भी उनके इसी अंदाज के लिए उने इतना ज्यादा पसंद करते हैं वहीं अगर हम फिल्म मेकर्स की बात करें तो जहां एक तरफ करण जोहर को उनके फैंटसी क्रियेट करने वाली फिल्मों के लिए जाना जाता है वहीं दूसरी तरफ अनुराक कश्चक को अपनी रियालिटी दिखाने वाली हार्ड हीटिंग फिल्मों के लिए जाना जाता है आजकल बड़े परदे पर हमें पैन इंडिया फिल्मे भी देखने को मिल रही हैं और ऐसे में जब फैंस को काफी समय से इंतजार है केजी अफ फिल्म के सीकुल का तो सब कयास लगा रहे हैं कि फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नीन अपनी फिल्म मेकिंग के तरीके में ऐसा क्या दिखाएंगे जिससे वो जीत पाएंगे देश भर की ओडियन्स का दिल जहां तक केजी अफ की बात करें तो हम आपको बता दें कि केजी अफ चैप्टर टू फिल्म दो हजार अठारा की फिल्म केजी अफ चैप्टर वन के आगे की कहानी बताएगी और इस फिल्म में संजैदत, श्रीनिदी शेटी, रविना टंडन और प्रकाश राज के साथ यश बड़े परदे पर फिर से दिखेंगे कई लोगों का कहना है कि केजी अफ टू में हमें एक खतरनाक प्लॉट ट्विस्ट देखने को मिल सकता है आपको बता दे कि केजी अफ चैटर वन में जबकि एंड्रूज और राजंदर देशाई के इरादे क्लियर थे पॉलिटीशन गुरू पांडियान ने भी अभी तक अपना असली रूप नहीं दिखाया है और हमने अधीरा को भी बहुत कम देखा है हमने देखा है कि रॉकी का करेक्टर डेवलोपमेंट हो रहा है और वो स्लेवज के लिए एक सोफ्ट कॉर्नर डेवलोप कर चुका है वो उतना पत्थर दिल नहीं है जितना वो केजी अफ में शुरू के समय था रॉकी अब केजी अफ चेप्टर टू में इन स्लेवज को आजाद कर देगा जो शायद बाकियों के लिए अच्छा नहीं होगा और शायद यही होने वाला है केजी अफ चेप्टर टू में एक बड़ा ट्विस्ट अब हम तो इस फिल्म के इस प्लॉट ट्विस्ट को देखने के लिए एकसाइटेड है और आप क्या लगता है क्या फ्रशांत कर पाएंगे ऑथेंटिसिटी को मेंटेंग ओवर हाइप के चक्कर में क्या निराश करेगी केजी अफ टू हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेड स्टूडियोज के दिल्चस्प गलियारे में टॉलिवुड फिल्मों को पूरे भारत में पसंद किया जाता है साउथ इंडस्ट्री की फिल्मों की इतनी दिवानगी है कि लोग नई फिल्म आने का इंतजार करते रहते हैं लेकिन इस बार लोगों को बंपर एंटर्टेन्मेंट का डोज मिलने वाला है दर असल इंडस्ट्री की कई फिल्में लगातार रिलीज होने वाली है जिसे लेकर दर्शक काफी एक्साइटेड है KGF 2 का ट्रेलर रिलीज हुए काफी लंबा वक्त दीच चुका है ऐसे में फैंस को कंणर स्टार यश की फिल्म का बेस सबरी से इंतजार है इसका पहला भाग भी लोगों को खूब पसंद आया था बाहुबली सीरीज की तरह ही KGF चैटर 1 को भी फैंस ने खूब पसंद किया था और पूरे देश में फिल्म के चर्चे थे अब KGF चैटर 2 फिल्म को भी पैन इंडिया 5 भाशाव में रिलीज किया जाएगा बता दें कि KGF का पहला पार्ट 2018 में रिलीज हुआ था कंणर, तमिल, तेलगू और हिंदी में आए इस फिल्म के नाम कई रिकॉर्ड बने ये पहली कंणर मूवी थी जिसने 250 करोड से ज्यादा की कमाई की थी वहीं ये चोथी हिंदी में डब की गई फिल्म थी जिसने सबसे ज्यादा कमाई की थी फिल्म के निर्देशक प्रशांत नील दूसरे भाग में वापसी कर रहे हैं उन्होंने स्क्रिप्ट भी लिखी है बॉलिवुड अभिनेता संज़दत केजी अफ चेप्टर टू में डेब्यू करने वाले हैं फिल्म में संज़दत खलनायक अधीरा की भूमिका निभाएंगे केजी अफ टू कंणड तेलगू तमिल मल्यालम और हिंदी सहित भाषाओं में रेलिज होगी केजी अफ के पहले पार्ट की इतनी तारीफ और हाइप हुई थी कि लोगों को इस फिल्म के दूसरे पार्ट से भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन्स है अब इस ओवर हाइप के चक्कर में कहीं ये फिल्म फैंस को निराश ना कर दे इसका ही डर सब के दिल और दिमाग में है आपको बता दें कि इस डर को दूर मिटाने के लिए प्रशांत नीन ने KGF2 के सेट पर एक ऐसा माहूल बना रखा था जहां सब पूरी मेहनत से काम करते थे और चाहे वो फिल्म के स्टार यश हो या फिर कोई क्रू सभी को सेम ट्रीटमेंट मिलता था प्रशांत ऐसा फिल्म में ओथेंटिसिटी और एक डाउन टू अर्थ फिल्म के लिए करते थे अब हमें तो पूरी उमीद है कि ये फिल्म फैंस के स्टेंडर्स और उनकी एक्सपेक्टिशन्स पर खड़ी उतर पाएगी अब फिल्म की कहानी और फिल्म के किरदार लोगों को इंप्रेस कर पाते हैं या नहीं ये तो समय ही बताएगा अब ये फिल्म जब भी थेटर्स में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म की रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा अब हम तो इस फिल्म को क्या राया दिखेगा इस बार कहानी में क्या होने वाली है इनायत खलील की वापसी केजिया वान के बाद ओडिन्स जहां केजिया टू की रा देख रही है ऐसे में मीकर्स ने फिल्म के रिलीजिंग डेट को आप लॉक कर दिया है जिससे दर्शक आप और भी ज्याद एकसाइटेड हो गए हैं फिल्म को 14 इप्रिल को बड़े परदी पर देखने के लिए अब ऐसे में पिछले साल आई फिल्म के टीजर जिससे देख के हर कोई इस फिल्म को देखने के लिए और भी ज्याद अबेताव हो चुका है अब ऐसे में कीजिएफ फ्रांस को आज हम बताएंगे कि टीजर में आपने कौन सी टीटेलिंग मिस की होगी जो बॉलिगराथ स्टूडियोज आपको याद दिलाएगा और बताएगा कि आखिर इस बार फिल्म में किस की होगी एंट्री कीजिएफ चाप्टर टू का टीजर तो सब नहीं देखा होगा जिसके बाद कई जगों पर ये सुनने को मिला कि फिल्म के टीजर में दिखाए गए एक सीन में जहां रौकी आनी यश माशीन गन से पुलिस की गाड़ियां उड़ा रहे हैं और उन गाड़ियों पर लंग ल 20s और 80s के समय बर बेस्ट फिल्म है और उस दौरान करनाचा का स्टेट का प्रायर नेम मैसूर था और फिल्म में दिटेलिंग को ध्यान में रखते हुए उस दौर का नेम प्लेट यूज किया गया है वहीं इस सीन में जिस पॉलर स्टेशन की जलक दिखी उस जिसका नाम ह यह लहंग का पॉलर स्टेशन अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दे कि बैंगलोर की एक जगह है जहां पहले बैंगलोर से अलग हुआ करती थी पर इतना एक्सपांशन हो चुका है तो अब यह बैंगलोर का हिस्सा बन चुका है अब ऐसे में टीजर देखके तो यह स आता होगा कि प्रशांत नील स्लो मो शॉट्स के कितने बड़े दिवाने हैं अब इस बार की फिल्म में भी आपको केजिये चाप्टर वन कि सारी दमदार एलमेंट्स चाप्टर टू में भी देखने को मिलेंगे फिर चाहे वो फिल्म का आक्शन सीन हो एमोशनल एलमेंट ह या फिर फिल्म के किर्दार हो फिल्म में काफी एरियल शॉट्स देखने को मिलेंगे जो फिल्म को एक बड़ी रेंज का मज़ा ओडियंस को दीने में सफल साबित होगी टीजर से वैसे एक बात तो क्लियर समझा रही है कि रॉकी अपने किये हुए वादे को बिलकुल नही लाएंगे जिसमें इनायत खलील जिसको भी की चाहत है वो फिल्म के टीजर में उनकी भी जलग दिखाई पड़ रही है जो हो बहो इनायत से मिल रही है अब ऐसे में पिछले पार्ट में रॉकी के चलते इसके प्लान फेल हो गय थे और लेकिन अगर इन चैप्टर टू में लाया गया तो इसका किरदार डार्ट कारेक्टर प्ले करते दिख सकते हैं वहीं टीजर में आपको एक सीन में देखा होगा कि जहां कुछ लोग सीवी आई ऑफस के बाहर हैरान और परिशान खड़ी नजर आ रहे हैं और एक गाड़ी काफी स्पीज से निकलती है अब इस स से यह पता चल रहा है कि KGF2 की कहानी में इस बार CBI का इंवल्फमेंट भी देखने को मिलेगा जो कहीं न कहीं रॉमिका सेन के किरदार की कहानी से लेंक्ट अब होगा अब ऐसे मिस डाउट को क्लियर करता है टीजर में दिखाई गई पूरी फोर्स की एंट्री यह तो फि लेकिन KGF2 की टीजर में वही पुराने लोगों के कपड़े देख के लग रहा है कि KGF2 में उनके हालाग में ज़्यादा सुधार नहीं आया अब ऐसे में क्यों नहीं आया इसका जवाब हमें फिल्म देख कर ही बता चलेगा KGF1 की तरह इस बार भी KGF2 में कालिमा की पूजा होती दिख रही है जिसमें रीना का कारेक्चर निभा रही श्रीमिधि शेटी हाथ में थाल लेकर खड़ी हैं क्यों चाहिए फिल्म को वर्ल्ड वाइड फीम क्या KGF2 होने वाली है इस साल की सबसे बड़ी सुपर हिट फिल्म क्या KGF से भी बड़ा रिकॉर्ड सेट करेगी KGF2 क्या हो सकता है KGF2 के लिए फायदे मन्द फिल्म के KGF2 को रिलीज होने में भले ही अभी लगबग दो महिने हो लेकिन इस फिल्म का क्रेज लोगों में इस कदर बढ़ रहा है जैसे कि अगर फिल्म को कल भी रिलीज कर दिया जाए तो लोग अपना सब काम छोड़ कर सबसे पहले फिल्म देखने थीटर ही इसी क्रेस को देखते हुए मेकर्स की उमीद फिल्म से और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है उन्हें तो यहां तक लगने लगा है कि KGF2 इस साल की सबसे सुपर हिट फिल्म भी बन सकती है कहा तो यह भी जा रहा है कि इस बार KGF चैप्टर 2 अपने पहले पार्ट से भी ज्यादा बड़ा रिकॉर्ड सेट कर सकती है आपको तो याद ही होगा जब फिल्म KGF रिलीज हुई थी तब वो कंडर फिल्म इंडस्री की सबसे पहली फिल्म बनी थी जिसने अब तक का हाइस बॉक्स ऑफिस कलेक्शन अपने नाम किया था वहीं अगर KGF2 को बड़ा र करती है तो वो आसानी से लाल सिंग चड़ा को पीछे छोड़ देगी अब KGF तो सिर्फ कंडर फिल्म इंडस्री के लिए ही स्पेशल थी लेकिन KGF2 को उससे भी आगे निकलने के लिए इंडिया के साथ दूसरे जगहों पर भी हिट लिस्ट में शामिल होना होगा वैसे ऐसा होने के बहुत ज्यादा चांसेज है क्योंकि मेकर्स की माने तो उन्हीं लगता है कि फिल्म जब USA में रिलीज होगी तो वहाँ से भी फिल्म को काफी अच्छा रिस्पांस मिल सकता है जो फिल्म के लिए बहुत फायदेमन साबित हो सकता है USA में डोग फिल्म को खरी उतरती है यह तो हमें रिलीज के दिन पता चल जाएगा आगे बात करें फिल्म की तो PGF2 एक पान इंजिया फिल्म है जिसे पांच भाशाओं में बनाया गया है इस फिल्म के आपको यश, संजेदत, रवीना टंडन, श्री निद्धी, अर्चना जोईस और पकाश रा बहुत बड़ी हिट फिल्म सावित हुई थी, जिसके क्या नहीं देखना चाहती ओडियन्स के जेट टू में यश की सिगरेट से किसके तन बदन में उठता है धुआ यू तो दुनिया भर में KGF-1 के फैंस भरे पड़े हैं लेकिन KGF-2 में वापिस वो सीन्स ना दिखाये जाने पर कुछ लोग सवाल खड़े कर रहे हैं दरसल KGF-1 में कुछ ऐसे सीन्स थे जो टॉक्सिक मैस्किलानिटी को बढ़ावा देते नजर आये थे तो हमारा सवाल ओडियन्स से ये है कि क्या उनको फिल्म के कंटेंट से प्रॉब्लम है या फिर हमारे रॉकी भाई से माना स्टॉकिंग is a serious offense पर रॉकी का character भी कुछ ऐसा है कि वो S.R.K की तरह बाहे फैला के अपनी heroine को अपने पास नहीं बुला सकता था दरसल रॉकी पहला ऐसा character नहीं है जो बड़े परदे पर ऐसा करता हुआ नजर आया है इससे पहले साउथ की फिल्म अर्जुन रेड़ी का remake कबीर सिंग में भी कुछ ऐसा ही नजर आया था जी हाँ जब कबीर सिंग प्रीती को थपड मारते हैं तो उसे possessiveness वाला प्यार कहा जाता है पर जब वही हमारे रॉकी भाई अपने प्यार यानी रीना को stop करते हैं तो लोग उसे गलत कहते हैं ये कैसा अन्याय है KGF1 से यश का stardom काफी बढ़ गया है जिसकी वज़े से आने वाली फिल्म में अगर वो कुछ ऐसा करते हैं तो उसकी वज़े से उनकी audience भी प्रभावित हो सकती है लेकिन audience को ये समझना होगा कि फिल्म में दिखाया गया character बस एक कालपनिक किरदार है और उसके द्वारा किये गए actions, script की demand है ना कि actor की personal choice अब आप खुदी सोचिए प्यार में पड़े आशिक का जब दिल तूटेगा तो वो देवदास ही बनेगा ना लेकिन फिर भी लोग इसे गलत कहते हैं वो शारुक खान को कहते हैं कि वो एलकोहल को प्रमोट कर रहे हैं अब आप खुदी सोचिए अगर audience ऐसा सोचेगी तो हमें new age का देवदास कहां से मिलेगा और अगर किसी को इस film से गलत message पहुँचता तो audience stalking करती और cigarette फूपती हुई नजर आती ना कि यश की फिल्म के लिए holiday लेती हुई नजर आती और ना ही यश के birthday के लिए national holiday की दिमान करती ऐसे में साउथ में swag का चलन पहले से ही चलता आ रहा है फिर चाहे वो गन चलाने का style हो या फिर यश की cigarette जलाने का style और sequel के आने से पहले ही इतने सारे records अपने आप में ही ये दर्शाता है कि audience KGF2 के लिए कितनी excited है तो एक बार फिर से अगर तुम्हें हिम्मद हो कि हजार लोग तुम्हारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जांग जीत पाओगे अगर हजार लोगों ने हिम्मद जुटा ले कि तुम उनके सामने खड़े हो तो पूरे दुनिया जीत पाओगे उसका कोई नामों निशान इतिहास के पन्नों में नही रहना चाहिए I am enforcing the army and signing a death warrant of the biggest criminal in India क्या आपसी फूट से होगा रौकी को फाइदा क्या अधीरा हो जाएंगे रौकी की साइट जी हां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉनिक राब्द स्टूडियोस की इस नई पेशकर्स में जब भी हम थेटर में किसी फिल्म को देखने जाते हैं तो हमें उस फिल्म से काफी जादा expectations होती हैं अक्सर हम किसी फिल्म को देखने जाने से पहले उस फिल्म के बारे में research करते हैं फिल्म के बारे में आई reviews परते हैं अपने दोस्तों से उस फिल्म की ratings और फिल्म के बारे में पूछते हैं अगर इसके बाद जब हम फिल्म को देखकर वापस आते हैं तो सब को उस फिल्म के बारे में अकसर बताते हैं इसे ही कहते हैं word of mouth और अकसर इस word of mouth से ही किसी भी फिल्म को हिट या फ्लॉप होने का पता चलता है जब केजियाफ चैप्टर वन थेटर्स में लगी थी तो सभी ने इस फिल्म की तारीफ की और अपने दोस्तों और जानने वालों को इस फिल्म को देखने के लिए कहा और कुछ ऐसे ही ये फिल्म इतनी बड़ी सुपरेट फिल्म बन गई अब ये तो सभी जानते हैं कि इस फिल्म का अगला पार्ट जल्दी आने वाला है और ऐसे में सभी को इस फिल्म के सीक्विल से बड़ी उम्मीद है और साथ ही इस फिल्म के सीक्विल को लेकर बहुती ज़़ा क्यूरिसिटी भी है तो चलिए हम आपको पताते हैं कि क्या हो सकता है के जीएफ चैप्टर टू में हम आपको बता देते हैं कि इस फिल्म के ट्रिलर में हमें दिखाया गया है कि इस बार रॉकी अपनी मां को किये गए वादे को पूरा करेंगे और अगर कोई भी उनके इस बादे को पूरा करने के रास्ते में आता है तो रॉकी उसे छोड़ेगा नहीं जिससे हमें ये तो पता चलता है कि इस बार हमें रॉकी का बहुती खतरनाक और खुंकार वर्जन देखने को मिलने वाला है केजियफ पार्टबन का एंड रॉकी के साथ खत्म हुआ था जिसमें रॉकी गरुणा को मारने के बाद केजियफ का राजा बन जाता है अब रॉकी की मदद से सूर्य वर्दन के पांस सपोर्टर्स अब कुछ समय बाद ऐसा लगता है कि रॉकी की वज़े से इन सबके बीच फूट पर जाएगी और सबके अलग-अलग प्लांस है और आखिर में अधीरा रॉकी की मदद करने के लिए पुषपाई पुषपाई हेटियर्स इन्हें पोच दो माना कि एक बॉलिवर्ट फिल्म का जायलोग है नशादे कितने बार भूल और सुना गया है लेकिन आपको बताते कि इस जायलोग में बॉलिवर्ट की सचाई शायद से नहीं दिखती है हो गये ना आप खराँ वैसे इस पर हैरानी वाली कोई बात ही है क्योंकि बॉलिवर्ट को रोने भूने वाले और emotional scenes बहत पसंद है और इसलिए बॉलिवर्ट के फिल्म में इक वी सारी फिल्मों में रोने भूने वाले और emotional scenes को भर बूट आते हैं इसी के साथ बता दिए कि जब भी आप किसी थेटर में मूवी को देखने चाते हैं और अगर आप रो देते हैं, तो मानिए कि वो फिल्म का काम सक्सेस्टुल है, और वो हेट ही होने वाली है इसी के साथ आपको भी यह पता है कि अब South की फिल्म में पैन इंडिया लेवल पर रिवीज होने लगे तो ऐसे में उन्हें बॉलिवुड के ओडियन्स को मते नतर रब करके फिल्मों को बनाना पड़ता है और इसलिए हमें South की फिल्मों में भी emotional scenes दिखने को मिलने लगी है इसी के साथ हम बात कर रहे हैं Cages 2 की Superstar यश की upcoming film Cages 2 को लेकर के दर्शत बे सबरी से इंतसार कर रहे है क्योंकि इसके पहले पार्ट में जो धमा का मचाया था उसके बाद सब को इसके sequence का बे सबरी से इंतसार है इसी के साथ आपको बता दे कि इसके post production की काम पूरी हो चुपी है और जली है यानि कि 16 April को रिलीस होने वाली है और केज़र चाप्टर वन के धमा के दार परफॉर्मेंस के बाद तो यही लगता है कि जब इसका sequel आएगा तो वो भी super duper hit film ही थाबित होगी और इजना इन इपल कि box office पर धमार भी निशाएगी इसी के साथ आपको बता दी कि इस film के sequel में हमें climax scene देखने को मिलेवा रहें यानि कि सिर्फ climax ही नहीं बलकि खतरना climax scene और आपको यह भी बता दी कि ऐसा सुनने में आया है कि इस film के sequel के लिए एक खतरना climax scene लिखा गया है जिससे दर्शकों का ये कहना है कि हो सकता है कि KGF के मेकर्स ने फिर्म की एंड में यश्क के किर्दार को मार भिया हो ताकि फैंस अभी चहीदे किर्दार के लिए आसु बहाए लेकिन आपको बता आदे कि इस बते ओडियेंस ही नहीं होने वाले हैं जो अपने आसु बहाएं है क्योंकि अधरतर वार्च मतले को बस्राइब दोगताई होई के जी अफी बेल गया और वह भी बैदाओ गया अधरे वह तेरे बाप के और तेरा बाप नहीं क्या रौकी को होगा रमीका से प्यार? क्या खेल खेलेगा रौकी? कहां से शुरू होगी कहानी फिल्म के जी अफ 2 की रिलीस डेट सामने आ चुली है जो 14 एपरिल 2022 को रिलीस की जाएगी के जी अफ देखने के बाद दर्शकों को के जी अफ 2 देखने का लंबे समय से इंतजार है दर्शकों में फिल्म की कहानी को लेकर जबरदस्ट एक्साइटमेंट बनी हुई है के जी अफ 2 में बॉलिवू डाक्टर संजे दत नेगेटिव किरदार में नज़र आने वाले है ऐसे में दर्शकों में इस फिल्म की कहानी को लेकर उटसुपा और भी बढ़ गई फिल्हाल फिल्म की कहानी पहले ही सामने आ चुकी है लेकिन क्या है के जी अफ 2 की कहानी तो यहां बता दे के जी अफ चाप्टर 2 की शुर्भात वही से दिखाई जाएगी जहां से पहली फिल्म का दे एंड हुआ था के जी अफ फिल्म के अंत में यश यानी रॉकी ने अपनी मरती हुई माह से वादा किया था कि वो गरीबों में दम नहीं तोड़ेगा रॉकी के इसी बादे पर फिल्म केजी अफ चाप्टर 2 की कहानी आगे बढ़ेगी केजी अफ चाप्टर 2 में दिखाय जाएगा कि रॉकी का सपना है कि वो सोने के व्यापार पर राज करे और इसी लिए वो इस काम में लगा हुआ है फिल्म के पहले पार्ट में रॉकी गरीबों की मदद करके उनका मसीहा बन गया था चाप्टर 2 में भी रॉकी गरीबों की मदद करते हुए नजर आएगा लेकिन इसके साथ ही वो अपने सपने को भी आगे बढ़ाएगा रॉकी की मुलकात अधीरा यानि संजेदत से हुए फिल्म में रॉकी और अधीरा के बीच सोने की ख़दानों को लेकर जबरदस्थ टकर देखने को मिलेगी रॉकी अब काफी बड़ा हो गया है वो राजनीती के खेल और माफियों के समी करनों को समझने लगा है फिल्म में उसका लक्षे अपने दुश्मनों को खतम करने के साथ ही अपने सपने को पूरा करना भी है फिल्म में अभी नेतरी रवीना टंडन भी है जो एक पॉलिटीशिन का किरदार निभाती नजर आने वाली है फिल्म में रॉकी और रवीना टंडन के बीच लव एंगल दिखाया जाएगा रॉकी का प्यार उसके लक्षे के आरे आएगा अब आप सोच रहे होंगे कि प्यार तो रीना थी न तो अब रमीका से प्यार कैसे होगा तो यहां आपको बता दे कि प्यार और जंग में सब जायज होता है और यहां जंग जीतने के लिए एक जूठा प्यार भी करना पड़े यश और श्रीनी धी के लिए आएगी मुश्किल अधूरी रह जाएगी लव स्टोरी एलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में एक ही पल में कोई आपकी जिंदगी में सबसे करीब आजाया और दूसरे ही पल में आपको उसे अपनी जिंदगी से दूर करना पड़े सोचे उस पर क्या बीटी होगी आप जानते हैं कि जिंदगी में सबसे मायूस होने वाली बात क्या है जब कोई इनसान किसी से प्यार करता है और किसी भी कारण से आपको उसे अपनी जिंदगी से जाने देना पड़ता है वो कहते हैं ना कि सच्चे पयार की कहानी में कभी मिलन नहीं होता लकिन ये बात तो हम सब जानते हैं कि आज के जमाने में सच्चा पयार का टिकना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और कहीं न कहीं सारी love stories का the end हो ही जाता है चाहे कोई कितनी कोशिश कर ले ये जमाना प्यार करने वालों के लिए आसान नहीं है आखिर कहते हैं ना इश्क सच्चा वही जिसको मिलती नहीं मनजिल है हमने ऐसी कई कहानिया देखी हैं जहां love stories का एक प्यार भरा अंत होता है लेकिन अब लगता है कि audience को जल्द ही एक और अधूरी कहानी देखने को मिलेगी हम बात कर रहे हैं फिल्म KGF chapter 2 की खबर है कि KGF chapter 2 की कहानी वहीं से शुरू होगी जहां फिल्म का पहला पार्ट खत्म हुआ था कहानी में एक्टर यश्क के किरदार रॉकी ने अपनी मरती हुई मा से वादा किया था कि वो गरीबों में नहीं मरेंगे उसका ये वादा दूसरे भाग में पूरा होगा साथ ही KGF chapter 2 में हमें रॉकी भाई और रीना की लव स्टोरी भी दिखाई देगी लेकिन सुनने में आया है कि फिल्म में इन दोनों की प्रेम कहानी अधूरी ही रह जाएगी क्योंकि इनको रॉकी की पावर की लडाई में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा फिल्म KGF chapter 2 के लिए दर्शकों के बीच उत्सुकता का कारण एक रॉकी का और दुश्मन यानी की संजेदत का किरदार अधीरा भी है साथ ही आपको बता दे कि ओडियंस KGF chapter 2 में श्रीनिदी शेटी जो फिल्म में रीना का किरदार निभा रही है उनकी परफॉमेंस देखने के लिए बहुत ज्यादा एकसाइटेड है अब श्रीनिदी इस फिल्म में अपने किरदार से लोगों को इंप्रेस कर पाती है या फिर नहीं ये तो साथ है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवक मौत को भी बतल रहा है इतना खुन देखके लगता है किसे बड़ी बेहर हैं नहीं समा रहा है सर ये खुन उसका नहीं हमारे लोगों करें क्या एक बद फिर होंबेल फिल्म्स के साथ यश ने मिलाया हाथ कौन सी होगी यश की अगली फिल्म हिलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉलीगराद स्टूडियोज में KGF1 के बाद अब KGF2 के साथ बॉक्स ओफिस और दर्शगों की दिलों पर राज करने के लिए तैयार है यश ऐसे में हाल ही में KGF2 के सभी स्टार कास की फीस सामने निकल कर आई है जिसमें फिल्म के हीरो यश ने सबसे ज्यादा फीस चार्ज की है साथ ही फिल्म के प्रॉफिट में भी भागिदार बनेंगे KGF1 से लाइम लाइट में आने वाले रॉकी भाई की फिल्म KGF2 14 एपरेल 2022 को थेटर में रिलीज होने वाली है ऐसे में इसके बाद यश कौन सी फिल्मों में नजर आएंगे ये जानने के लिए आप सभी एक्साइटेड होगे तो बता दें आपको कि पिछले साल के एंड के आस्पाइब